Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is JEE Live Daily 3.0, जहां पर आज हम दूसरी बार एलिप्स के लिए मिल रहे हैं। हमने लास्ट क्लास में यहां पर एलिप्स का जो बेसिक आइडिया था, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन थी, उसको डिस्कस कर लिया था। आज हम उसी पे बेस्ड क्वेश्चंस करने वाले हैं और यहाँ पर हम क्वेश्चन दोनों ही तरीके से करेंगे। अगर आपको यहाँ पे इक्वेशन दी हुई होती है तो आपको यहाँ पर इनके जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है, जैसे कि फोकस हो गया, डायरेक्ट्रिक्स हो गया, आ, आ, या फिर इसके वर्टाइसेस के कोऑर्डिनेट्स हो गए, ये सारी चीजें निकालने हैं तो आती ही हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन अगर रिवर्स डायरेक्शन दे दी जाए कि आपको अगर मैं कुछ पैरामीटर्स की वैल्यू दे दूं, अगर मैं आपको ये बता दूं कि आपके पास में एक एलिप्स है जिसका फोकस की लोकेशन ये है, आपके एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू ये है, और फिर आपसे पूछा जाए कि उस पर्टिकुलर एलिप्स का इक्वेशन निकाल के बताओ, तो ये क्वेश्चंस भी हमें सॉल्व करते आना चाहिए। और यहाँ पर आप देखोगे कि कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको इस पैटर्न पे मिल रहे हैं, which is a great thing. हम यहाँ पर अभी तक लेक्चर नंबर टू पर ही पहुंचे हैं और तब भी आज के लेक्चर में हम यहाँ पे JEE Main ही नहीं, JEE advanced के भी कुछ क्वेश्चंस सॉल्व कर पाएंगे। तो that is a great motivation कि हम यहाँ पर अगर बेसिक से भी चीजें पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं तो भी वो काम आ रही है वैसे कि वैसे अपने एग्जाम के अंदर। और हम यहाँ पे एक चीज और यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे कंपेरेबल पैराबोलास का डिस्कशन किया था अपने पिछले चैप्टर के अंदर, उसी तरीके से हम यहाँ पे कंपेरेबल एलिप्स का भी डिस्कशन करने वाले हैं। तो बच्चों यहाँ पर आपके साथ में रेगुलरली सारे के सारे जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के टॉप एजुकेटर्स हैं इस पर्टिकुलर चैनल पे आकर आपकी मदद करते हैं, लेक्चर्स लेते हैं, फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन आपको प्रोवाइड करते हैं। तो आपने अगर अभी भी Unacademy JEE चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then I guess this is the right time to do it. आप सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि यहाँ पर आप रेगुलरली अपने सेशंस को देख पाएं। और अगर आपको इस पर्टिकुलर रिवॉल्यूशन से फायदा मिला है जहां पर आपको फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन मिल रहा है, देन टू सपोर्ट अस आप यहाँ पे लेक्चर्स को लाइक तो कर ही रहे होंगे, उसके साथ साथ आप यहाँ पर लेक्चर्स को शेयर कर सकते हैं with hashtag jee live daily. और यहाँ पर हम बच्चों आपके साथ में और एक खुशखबरी शेयर करते हैं कि यार आप और हम यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे ऑनलाइन तो मिलते ही हैं, हम यहाँ पर रोज आकर आपके साथ में यहाँ पे लाइव डिस्कशंस भी करते हैं, लेकिन फेस टू फेस यहाँ पर मुलाकात अभी तक हमारी नहीं हो पाई है। तो अगर हम यहाँ पे आ, आ, अगर हम यहाँ पे मिल पाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। एक फेस टू फेस इंटरेक्शन से जो यहाँ पर हमें एक दूसरे की प्रॉब्लम समझ में आएगी, उसका यहाँ पे जो इलाज है वो भी अच्छे तरीके से निकल कर आएगा। सो अगर कोई बच्चे यहाँ पर अभी दिल्ली के आसपास हैं तो उन्होंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर ग्रुप को ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि एक मीटअप हमने यहाँ पे ऑर्गेनाइज करने का सोचा है in Delhi, and I guess that could be the start of start of a lot of meetups which are planning anyways. तो आप यहाँ पे अगर दिल्ली के हैं तो आप इस पर्टिकुलर लिंक के ऊपर uh, जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आगे के डिटेल्स क्या है वो हम आपको यहाँ पे बताते रहेंगे, so don't worry about that. For the time being आप यहाँ पे उस ग्रुप को डेफिनेटली लेकिन ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ साथ आप बच्चों यहाँ पे live daily dot M slash JEE इस लिंक को अगर पिन कर लेंगे अपने ब्राउजर में तो आपको काफी कन्वीनियंट फील होगा, क्योंकि इस लिंक के ऊपर हमने सारे के सारे आपके जो यूट्यूब लेक्चर्स के लिंक्स हैं, जो सारे के सारे आपके चैप्टर्स हैं, उनके वीडियो लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। वन सिंगल क्लिक के साथ में आपको यहाँ पर अपना पूरा नॉलेज गेन करते आ जाएगा। So make sure to pin this. और साथ ही साथ आप यहाँ पर Unacademy JEE चैनल का जो टेलीग्राम चैनल है उसको यहाँ पे ज्वाइन जरूर करें। साथ ही साथ आप यहाँ पर मेरे प्रोफाइल को Unacademy App के ऊपर फॉलो कर सकते हैं फॉर मोर डिटेल्स। एंड साथ ही साथ आपको यहाँ पर अगर फुल लेंथ कोर्सेज पढ़ने हैं Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म जो एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, अ, उसकी मदद से अगर आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी अटेंड करनी है, अपने डाउट्स भी क्लियर करने हैं, then you are most welcome. यहाँ पर सारे के सारे Unacademy JEE एजुकेटर्स तो आपको Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर मिलेंगे मिलेंगे, लेकिन इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स हैं जिनकी मदद से आप यहाँ पर अपनी जो है JEE की तैयारी आगे बढ़ा पाएंगे। एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म होने से फायदा ये होता है कि वहाँ पे एक तो डिस्ट्रैक्शंस काफ़ी कम मिलते हैं और साथ ही साथ, अ, आपके लिए जो भी वहाँ पे, अ, फैसिलिटीज डेवलप की जा रही हैं वो कहीं ना कहीं ये सोच के की जा रही है कि यार बच्चों को इससे हेल्प हो जाए उनकी JEE की तैयारी में। तो इसलिए वहाँ पर आप देखोगे कि आपके डाउट सॉल्विंग के लिए अलग से जो है एक सिस्टम जनरेट किया गया है। आपके रेगुलर वहाँ पे लेक्चर्स जो होते हैं उसमें आपको वॉइस कॉलिंग का फीचर है कि आप यहाँ पे टीचर से एग्जैक्टली बात भी कर सकते हो। अ, आपके लिए यहाँ पे कई सारे स्पेशल क्लासेस भी हम ऑर्गेनाइज कराते रहते हैं ताकि आपके यहाँ पे प्रैक्टिस भी साइड, साइड बाय साइड चलती रहे। तो काफ़ी सारा यहाँ पर जो है बच्चों के लिए सोचा जाता है और उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर फीचर्स बनाए जाते हैं। आप भी बच्चों यहाँ पे जानते होंगे कि Unacademy से ऑलरेडी यहाँ पे हंड्रेड परसेंटाइल रिजल्ट निकल चुके हैं इस साल, अ, अगले साल भी यहाँ पे डेफिनेटली निकलेंगे। आप सभी बच्चे हैं जो हमें यहाँ पे, अ, अ, बेसिकली काफ़ी प्राउड फील कराते हैं कि आप यहाँ पे मेहनत करते हैं और अच्छा परफॉर्म करके आते हैं। हम यहाँ पे मेहनत, अ, जो है, अ, डेफिनेटली, अ, अ, जो कर रहे हैं, एजुकेटर्स जो मेहनत कर रहे हैं वो तो यहाँ पे है ही, लेकिन एजुकेटर्स तो सभी के लिए मेहनत कर रहे हैं। बच्चों की रैंक कब आती है? जब बच्चे अपने खुद के लिए भी मेहनत करते हैं, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करते हैं, टेस्ट में अच्छे तरीके से अपीयर होते हैं, टेस्ट का एनालिसिस अच्छे तरीके से करते हैं और अपने क्वेश्चन को, अ, सिलेक्ट करने का तरीका, अपने क्वेश्चंस की कैलकुलेशन, अप्रोच, उन सबको डेवलप करते हैं, तो यहाँ पर आपकी रैंक अच्छे तरीके से निकल कर आती है। तो उन सभी चीज़ों पे आपको अलग से काम करना है apart from watching these lectures, ठीक है। अ, even if you join this subscription platform, है ना, तब भी आपको यहाँ पर अलग से, अ, खुद के, अ, सेल्फ स्टडी को समय देना होगा और जो भी एजुकेटर्स आपको यहाँ पे मटेरियल दे रहे हैं सॉल्व करने के लिए, उन सभी को सॉल्व भी करना होगा, ठीक है। तो मेहनत तो कम नहीं होगी, मेहनत उल्टा और ज़्यादा ही हो जाएगी अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करोगे तो। तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं SAMEERLIVE साथ, SAMEERLIVE के साथ में अगर आप ज्वाइन करोगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा। मुझे भी पता चलेगा कि आप सारे Unacademy JEE स्टूडेंट्स हैं और ट्रांजिशन कर रहे हैं Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर। आप यहाँ पे प्लस और आइकनिक की प्राइसेस देख सकते हैं और आपको जो सहूलियत लगता है, आपको जो बेटर लगता है अपने सहूलियत के हिसाब से आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ाई भी स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारी पढ़ाई बच्चों चलती रहेगी। यहाँ पर हम ऑलरेडी लेक्चर 2 पे पहुंच चुके हैं एलिप्स के, और मैंने कल आपके लिए एक एडिशनल सेशन भी रखा है। तो हम बच्चों apart from meeting at 9:30 PM in the night tomorrow will be meeting in the morning at 11 AM also, है ना। कल 11 बजे आपका मैंने एक लेक्चर नंबर 3 जो एलिप्स का होने वाला है वो दिन में रखा है, तो मिस आउट कोई भी बच्चे ना करें। और अगर आपको बाय चांस, अ, और कोई आपकी लेटर से अगर स्कूल की क्लास है, अ, तो आप बेसिकली फिर उसको एटलीस्ट रात वाला जो लेक्चर नंबर 4 होगा उसके पहले देख जरूर लेना, ठीक है। तो कल हम इसका मतलब दो सेशंस अपने कवर करने वाले हैं, lecture number 3 in the morning and lecture number 4 in the evening. Alright, so let us start our discussion. आज यहाँ पर जो हमारा डिस्कशन है इसके अंदर थ्योरी ऑलमोस्ट ना के बराबर है, क्योंकि हमने लास्ट क्लास में मेजॉरिटी टाइम अपना थ्योरी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर स्पेंड किया था। तो आज के लेक्चर में उसी थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग को इस्तेमाल करते हुए जो क्वेश्चंस हमें मिल रहे हैं उनका डिस्कशन हमें यहाँ पे आज करना होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पर बेसिकली अगर कोई इक्वेशन फाइंड करने के लिए बोलता है या फिर किसी पैरामीटर को फाइंड करने के लिए बोलता है तो हम यहाँ पे कैसे अपनी कैलकुलेशंस कर सकते हैं वो हमें यहाँ पे आज सीखना है। पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, what is the equation of the ellipse whose foci are plus minus two comma zero and eccentricity is equal to one by two.
आपको यहाँ पे कुछ एक इंफॉर्मेशन दे दी गई है और आपको यहाँ पे इक्वेशन ऑफ एलिप्स निकाल के बताना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा आइडिया पहले मैं जनरेट करवा देता हूँ, उसके बाद आगे वाले क्वेश्चंस आप यहाँ पे ऑब्वियसली अटेंड, अ, अटेम्प्ट कर पाएंगे खुद से, ठीक है। What is the equation of the ellipse with foci plus minus two comma zero. तो जैसे यहाँ पर मुझे फोकस के कोऑर्डिनेट्स दिखाई दिए, मुझे एक बात तो यहाँ पे क्लियर हो गई कि माइनस टू कॉमा जीरो और प्लस टू कॉमा जीरो पे अगर इसका फोकस है तो इसका मिड पॉइंट मतलब, अ, ओरिजिन ही आने वाला है, मतलब ellipse is centred at origin. Ellipse का सेंटर कहां पर है? ओरिजिन के ऊपर ही आपके यहाँ पे एलिप्स का सेंटर है, ये हमें पता चला। और एक बात हमें यहाँ पे पता चली कि आपका जो मेजर एक्सिस है वो एक्स एक्सिस के अलोंग होना चाहिए, आपका मेजर एक्सिस जो है वो एक्स एक्सिस के अलोंग होना चाहिए, ये भी हमें पता चला। लास्ट क्लास में हमने ऑलरेडी ये डिस्कशन कर लिया है कि हमारे पास में दो स्टैंडर्ड एलिप्स बन सकते हैं, ठीक है। तो उनमें से कौन सा वाला यहाँ पे डिस्कशन में है तो वो पता करना पहले सही होता है, है ना। Don't consider this as something additional that we are discussing. ये पता करते हैं तो हमें यहाँ पर पता चलता है कि कौन-कौन से फॉर्मुलेज लगा के हमारे करेक्ट आंसर निकलेंगे, इसलिए ये फिगर थोड़ा सा दिमाग में आ जाएगा तो ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है, कि हमारे पास में, अ, सेंटर एलिप्स का ओरिजिन के ऊपर है और ये हॉरिजॉन्टल एलिप्स का सिचुएशन दिया गया है। तो मैं यहाँ पे अपना कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा, ऑब्वियसली यहाँ पर क्योंकि फोकस के कोऑर्डिनेट्स मेरे पास में हैं तो मैं फोकस का ही यहाँ पर आइडिया इस्तेमाल कर सकता हूं कि एक्चुअली फॉर्मूले से अगर मैं देखूं तो मेरा focus actually A E comma zero पे होना चाहिए। अगर मैं फॉर्मूले का इस्तेमाल करके देखूं तो मेरा फोकस ए ई कॉमा जीरो पे होना चाहिए, मतलब ये डिस्टेंस आपका ए ई के बराबर होता है फॉर्मूले के हिसाब से, लेकिन क्वेश्चन में दिया है कि ये दो के बराबर है, तो मतलब आपको यहां पर एक इक्वेशन सॉर्ट ऑफ मिल गई कि आपका जो ए ई है that is actually equal to two. और आपको यहां पर क्या दिया गया है कि आपकी एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू कितनी है। अब एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू अगर आपको हाफ दे ही दी है तो आप इस इक्वेशन में इस्तेमाल करके क्या निकाल लोगे, अपना ए का वैल्यू निकाल लोगे। ए का वैल्यू आपको यहाँ पे मिलता है फोर के बराबर। तो यहां तक तो ठीक है, लेकिन हमारा यहाँ पे टारगेट क्या है, हम किस डायरेक्शन बेसिकली जाना चाह रहे हैं। तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि इस तरह का जो हमारा स्टैंडर्ड एलिप्स होता है उसकी इक्वेशन कैसी नजर आती है। ऑलरेडी पता है हमें ये कि इस तरह के एलिप्स की equation x square upon a square plus y square upon b square equal to one नजर आनी चाहिए। आपकी इक्वेशन जो है इस तरीके से नजर आनी चाहिए और आपने यहाँ पे सक्सेसफुली ए का वैल्यू निकाल लिया है। तो आपको यहाँ पे इसका मतलब बी के लिए फर्दर मेहनत करनी है और आपको बी की वैल्यू निकालने के लिए कौन सा रिलेशन इस्तेमाल करना पड़ेगा, वो हिडन रिलेशन जो मैंने आपको कहा था कि हम एलिप्स की इक्वेशन जब भी याद रखते हैं तो उसके साथ साथ वो रिलेशन भी हमें याद रखना होगा for the, uh, uh, for the eccentricity, जो हमने यहाँ पे रिलेशन, uh, जो है याद किया है उसको हम यहाँ पे अभी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। सो क्या है वो relation for the horizontal ellipse? The relation goes something like this, b square is equal to a square into one minus e square. A square का वैल्यू कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर का वैल्यू हो जाएगा आपका सिक्सटीन के बराबर। ई स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा वन बाय फोर के बराबर, because it is equal to E, uh, E is equal to one by two. और इसको अगर आप यहाँ पे सॉल्व करते हो तो आपको यहाँ पे थ्री बाय फोर मिलेगा। ओवरऑल आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करके ट्वेल्व मिलेगा। तो आपने यहाँ पे सक्सेसफुली अब ए स्क्वायर भी निकाल लिया, बी स्क्वायर भी निकाल लिया, यहाँ पे यूज कर लो, यही आपका आंसर है।
आपको अपना आंसर ऑलरेडी पता है कि किस फॉर्मेट में आने वाला है। What are you doing is, जो मिसिंग वैल्यूज हैं, जो कांस्टेंट की वैल्यूज है, उनको आप यहाँ पे फाइंड कर रहे हो। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, देयरफॉर एक्स, uh, एलिप्स का इक्वेशन आ जाएगा आपका x square upon sixteen plus y square upon twelve is equal to one. अगर आप इसका एलसीएम लेते हो तो एलसीएम कितना आएगा, 48 के बराबर आएगा, एलसीएम 48 के बराबर आएगा। और यहाँ पर आपको क्या मिलता है, थ्री एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर मिलता है आपको four y square is equal to one. Cross multiply कर दो, three x square plus four y square is equal to forty eight. This becomes your final answer. तो हमने यहाँ पर क्या किया है, जो हमें ऑलरेडी इंफॉर्मेशन लास्ट क्लास में मिल चुकी है उसका इस्तेमाल करते हुए हमने अब रिवर्स में एलिप्स की इक्वेशन फाइंड करी। लास्ट क्लास में भी हमने लगभग ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व किए थे, लेकिन वो उल्टा काम किया था। एलिप्स की इक्वेशन गिवन थी, उसकी एक्सेंट्रिसिटी फाइंड करो। एलिप्स की इक्वेशन गिवन है, उसका फोकस फाइंड करो। ठीक है, आज क्या है, एक्सेंट्रिसिटी और फोकस गया है, अब आप एलिप्स की इक्वेशन फाइंड करो। तो आपको बस यहाँ पे रिवर्स में स्टेप्स अपने लेते जाना है और आपका आंसर आ जाएगा। फंडा क्लियर हो गया? सारे बच्चे लाइव चैट में जो मौजूद है जल्दी से एक थम्स अप हो जाए। फंडा क्लियर हो गया सारे बच्चों को? तो हम यहाँ पे आपको अगला सवाल भी देते हैं सॉल्व करने के लिए। आज तो क्वेश्चन ही क्वेश्चन करना है, कोई टेंशन ही नहीं है। Yes, A is the answer for this question. Yes, एक बार मैच कर लो। Three x square plus four y square, three x क्या है इसका आंसर, एक बार चेक करते हैं। Three x square plus four y square ही आना चाहिए ना इसके अंदर। Three x square plus four y square is equal to forty eight, है ना। ठीक है, बढ़िया है। यहाँ पर आपका आंसर जो है ए निकल कर आना चाहिए। ऑलराइट, सो आगे बढ़ते हुए एक और सवाल ले लो। ये वाले क्वेश्चन में हम क्या कर सकते हैं, सवाल पढ़ो अच्छे तरीके से। Already I can see all lot of thumbs ups, मतलब आपको यहाँ पे बात चमक गई है। गुड इवनिंग बच्चों। ऑलराइट, आपको अगर चमक गया है तो फिर ये वाला क्वेश्चन हम थोड़ा जल्दी भी कर सकते हैं फिर तो। देखो यहाँ पर कैसे सोचेंगे। The eccentricity of an ellipse with its centre at the origin, origin पे सेंटर है मतलब अच्छी बात है, is one by two. If one of the directrix is x equal to four, तो यहाँ पर आपको अब डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन देखते से क्या पता चला कि डायरेक्ट्रिक्स है आपकी यहाँ पे vertical, x equal to four मतलब क्या है, एक वर्टिकल आपकी डायरेक्ट्रिक्स है और आपको एक ऐसा एलिप्स बेसिकली सोचना है जिसका सेंटर ओरिजिन पे है। ठीक है, तो आप इसका मतलब स्टैंडर्ड वाला जो फंडा है वही दिमाग में ला पाओगे, और कोई पॉसिबिलिटी आई नहीं आपके पास में। आई क्या? और कोई पॉसिबिलिटी नहीं आई। हमारे पास में हॉरिजॉन्टल वाला एलिप्स होना चाहिए, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वाला जो एलिप्स है मतलब हॉरिजॉन्टल के अलोंग जो ज्यादा स्ट्रेच्ड एलिप्स है, ठीक है, उसी का डायरेक्ट्रिक्स क्योंकि आपका वर्टिकल होता है, तो एक तरीके से ये कंफर्म हो गया कि आपके है ना एलिप्स का फिगर ऐसे कुछ बनना चाहिए। जैसे ये कंफर्म हो जाता है वैसे ही आपको पता चल जाएगा कि आपका जो, अ, फॉर्मूला है एलिप्स का वो कौन सा वाला यूज होगा। एलिप्स का आपका formula x square upon a square plus y square upon b square is equal to one वाला इस्तेमाल होगा, जहां पर ए की वैल्यू बड़ी है बी से, जहां पर ए की वैल्यू बड़ी है बी से, ये वाला बेसिकली आपका आंसर एक्सपेक्टेड है। ठीक है, आपको यहाँ पे फिर से अब ए और बी की वैल्यूज ही फाइंड करनी है, इतना ही आपका सवाल है। तो डेटा यूज करना स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि आपका जो डायरेक्ट्रिक्स होता है उसका फॉर्मूला तो क्या है, उसका फॉर्मूला है x is equal to a upon e। लेकिन अब इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि x इक्वल टू फोर के बराबर आपने उसको देखना चाहिए, तो क्या यहां से मैं आइडेंटिफाई कर पा रहा हूं कि जो दिया हुआ डेटा है वो क्या है कि a upon e is equal to four, a upon e is equal to four, क्योंकि x इक्वल टू फोर इसकी इक्वेशन दी हुई है। अच्छा, अगर x इक्वल टू फोर इसकी इक्वेशन है, आपको यहाँ पे ये मिल चुका है, और एक्सेंट्रिसिटी का वैल्यू भी अगर आपको यहाँ पे पता है हाफ के बराबर, तो a का वैल्यू कितना आ जाएगा, a का वैल्यू आ जाएगा इस बार आपका दो के बराबर। सक्सेसफुली हम यहाँ पे आधा क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। एक्स स्क्वायर अपॉन इसका मतलब क्या आने वाला है, फोर आने वाला है, एक्स स्क्वायर अपॉन फोर आने वाला है यहाँ पे, है ना। और बी स्क्वायर की वैल्यू निकालने के लिए फिर से हम क्या करेंगे, एक्सेंट्रिसिटी पता है, ए पता है, तो हम वही हिडन रिलेशन जो हमारा होता है ए बी और ई का, उसको इस्तेमाल करेंगे ना। वी ऑलरेडी नो कि हमारा बी स्क्वायर जो है वो a square into one minus e square होता है, तो बी स्क्वायर का वैल्यू आप यहां से निकाल लो। ए स्क्वायर का वैल्यू कितना है चार, ई स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा वन बाय फोर। इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा तीन। बी स्क्वायर का वैल्यू आ गया, देयरफॉर एलिप्स की इक्वेशन कितनी हो जाएगी वो लिख लो और आंसर मार्क कर लो। देयरफॉर एलिप्स की इक्वेशन आपकी होने वाली है x square upon four plus y square upon three is equal to one. ध्यान देना है बी स्क्वायर का वैल्यू है, इसको नाइन मत कर देना। बी स्क्वायर का ही वैल्यू आपको यहां पर कितना मिला है, थ्री के बराबर मिला है, तो यहाँ पे थ्री आएगा। और इसको अगर आप अच्छे से सॉल्व करते हो तो आपको three x square plus four y square is equal to twelve मिलेगा। तो आप यहाँ पे एक बार चेक कर लें सारे बच्चे की कौन से पोजीशन पे ये आंसर आपको दिखाई दे रहा है ए बी सी डी में से। Three x square plus four y square, three x square plus four y square is equal to twelve, है ना, मतलब आपका यहाँ पे बी आंसर करेक्ट होना चाहिए। सिंपल है नहीं वाले क्वेश्चंस? यस, बहुत बढ़िया। और एक क्वेश्चन करते हैं, let us try this question now. यहां पर भी इक्वेशन निकालनी है आपको एलिप्स की, लेकिन यहां पे डेटा क्या दिया है उसको ध्यान से देखें। Find the equation of the ellipse whose centre is origin, बढ़िया बात है, and axes are axes of coordinates, अच्छा ये भी अच्छी बात है, मतलब मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस जो है वो यहाँ पर जो आपके एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है उसी के अलोंग अलाइंड है, ये भी आपको दिया हुआ है। लेकिन ये भी इंफॉर्मेशन दी है कि it also passes through the points this and that. इस एलिप्स के ऊपर जो हमें बेसिकली फाइंड करना है, लाई करने वाले दो पॉइंट्स हमें गिवन है। तो अभी हमें नोटिस कर रहे हो कि ये भी आपका क्वेश्चन क्योंकि यही सजेस्ट कर रहा है कि ये आपका स्टैंडर्ड एलिप्स ही है, तो आप ये तो जानते हो कि आपको ultimately x square upon a square plus y square upon b square is equal to one type का ही आंसर अल्टीमेटली रिपोर्ट करना होगा। अब यहाँ पे हमें ऑलरेडी दिखाई दे रहा है कि ए और बी दो ही अननोन से जो आपको यहाँ पे फाइंड करना है। तो दो इनपुट्स अगर मेरे पास में हैं तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ना उसको, ये टू कॉमा टू पॉइंट ellipse के ऊपर लाई करेगा तो सेटिस्फाई करेगा मतलब इसको, और वैसे थ्री कॉमा वन पॉइंट भी इसको सेटिस्फाई करेगा। तो अगर मैं डाल दूँगा तो मेरे पास में ए और बी में दो इक्वेशन आ जाएँगी, उनको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह से आप बेसिकली अपने क्वेश्चंस को फर्दर सॉल्व करना सीख सकते हो। आपके यहाँ पर जो पहला वाला पॉइंट है टू कॉमा टू, उसको डाल दो इसके अंदर। टू कॉमा टू अगर आप इसके अंदर डालते हो तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, four upon A square plus four upon B square is equal to one. और ऐसे ही आप और एक इक्वेशन रेडी कर लो, आपकी जो दूसरी वाली, अ, पॉइंट की वैल्यू है वो क्या है, थ्री कॉमा वन। अगर थ्री कॉमा वन अपने, अ, जो है आप, अ, ellipse की इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करते हो because it lies on it, ऐसा दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, nine upon A square plus one upon B square is equal to one. Solve करो, जितने जल्दी सॉल्व करोगे उतना जल्दी आंसर आएगा। तो एक, एक आइडिया मेरे दिमाग में आ रहा है कि ऐसा करते हैं कि नीचे वाली इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई कर लें। अगर नीचे वाली इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पर भी फोर अपॉन बी स्क्वायर आ जाएगा, और फिर उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास में यहाँ पर, अ, ए स्क्वायर में एक सिंगल इक्वेशन बनेगी, उसको सॉल्व करके ए स्क्वायर आ जाएगा, ए स्क्वायर आ जाएगा तो बी स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, दो इक्वेशन दो वेरिएबल सॉल्व करनी है, जैसे भी सॉल्व करना है कर लो आप। ठीक है, दो इक्वेशन दो वेरिएबल आपको यहाँ पे सॉल्व करके दिखानी है। ठीक है, तो हमें यहाँ पर मिलता क्या है, implies nine upon A square, sorry इसको फोर से मल्टीप्लाई करना है ना मुझे, तो अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। Thirty six upon A square plus four upon B square is equal to four. इन दोनों को अब मैं साइमल्टेनियसली सॉल्व करूँगा। इन दोनों को अगर मैं सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो मेरे पास में कितना आता है, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो कितना आता है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे बेसिकली thirty six minus four, thirty six minus four कितना हो जाएगा, thirty two, thirty two upon A square मिल रहा है। बी स्क्वायर वाले टर्म तो आपके कैंसिल हो जाएँगे, four upon B square, four upon B square. R H S में क्या हो रहा है, आर एच एस में आपको यहाँ पे थ्री मिल रहा है। So basically you get A square का value is equal to thirty two upon three, A square का value is equal to thirty two upon three. और ए स्क्वायर का वैल्यू अगर आ गया है, दो इक्वेशन दो वेरिएबल इसके अंदर डाल दो, सिंपल सा है ना, इसके अंदर डाल दो तो आपको यहाँ पे अपना बी स्क्वायर भी कैलकुलेट करते आ जाएगा, simple. Therefore, uh, nine upon A square, A square का वैल्यू कितना है, थर्टी टू अपॉन थ्री, और वन अपॉन बी स्क्वायर यहाँ पर आएगा इक्वल टू वन है। इसको सिंप्लीफाई करना है तो वन अपॉन बी स्क्वायर का वैल्यू कितना हो रहा है, वन अपॉन बी स्क्वायर का वैल्यू हो रहा है one minus twenty seven upon thirty two, है ना, ये वाला थ्री ऊपर जाएगा ट्वेंटी सेवन बनाएगा, उस साइड जाएगा माइनस साइन हो जाएगा, मतलब वन अपॉन बी स्क्वायर का आपका जो वैल्यू निकल कर आ रहा है that is five upon thirty two, मतलब बी स्क्वायर का जो आपको वैल्यू निकल कर आ रहा है that is thirty two upon five. यही तो आपके उसमें इंफॉर्मेशन है ना रिक्वायर्ड थी, ए स्क्वायर का वैल्यू कितना होना चाहिए और बी स्क्वायर का वैल्यू कितना होना चाहिए, दोनों आपके पास में है, तो आप यहाँ पे अपना फाइनल आंसर बता पा रहे हो। आपको ellipse का बेसिकली फिगर दिमाग में बैठा हुआ होना चाहिए और उसके फिगर के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट वर्टाइसेस हैं, सॉरी जो इंपॉर्टेंट कोऑर्डिनेट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट इक्वेशंस हैं, वो दिमाग में होना चाहिए, तो आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, so these are pretty easy questions. हम यहाँ पर अपनी इक्वेशन क्या बताएँगे, मतलब आप यहाँ पे ellipse की इक्वेशन बताओगे, x square upon A square, A square की वैल्यू यहाँ पे लिखी हुई है थर्टी टू अपॉन थ्री, plus y square upon b square, b square की वैल्यू यहाँ पे लिखी हुई है thirty two upon five is equal हो जाएगा वन, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीन ऊपर जाएगा, पाँच ऊपर जाएगा, थर्टी टू उस साइड जाएगा, तो three x square plus five y square is equal to thirty two becomes our correct answer. Clear है? ये वाले क्वेश्चन में ऑप्शंस तो है नहीं, तो आप डायरेक्टली सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरह इसको मार्क करो। Three x square plus five y square is equal to thirty two, Gopal बहुत बढ़िया है ना, और भी बच्चे यहाँ पर सही आंसर बता रहे हैं। यस, अंशिका भी बिल्कुल सही आंसर बता रही है। Three x square plus five y square is equal to thirty two becomes the right answer for this question. बहुत बढ़िया। ऑलराइट, सो, uh, यहाँ तक आते आते अभी आपने जो सवाल देखे हैं उसके अंदर कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी और आपको स्पेसिफिकली एलिप्स की इक्वेशन तक ही पहुँचना टारगेट दिया गया था। लेकिन अब हो ये सकता है कि आपको एग्जैक्टली इक्वेशन ना पूछी जाए, आपको कोई इंफॉर्मेशन देके उस एलिप्स का ही दूसरा कोई पैरामीटर पूछा जाए, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके, अ, लास्ट क्लास के क्वेश्चन से कैसा लगे? लास्ट क्लास में भी हमने यही क्वेश्चन किए थे कि हमें यहाँ पे एक्सेंट्रिसिटी निकाल के बताओ, फोकस के कोऑर्डिनेट निकाल के बताओ, है ना, अ, सेंटर कहाँ पर है बताओ, ये सारी डायरेक्ट्रिक्स का इक्वेशन कितना होगा बताओ। वहाँ भी हम पैरामीटर्स निकाल रहे थे। लेकिन लास्ट क्लास के क्वेश्चंस आप जाके देखना, लास्ट क्लास में क्लियरली आपको एलिप्स की इक्वेशन दी जा रही थी। यहाँ पर आपको क्लियरली एलिप्स की इक्वेशन नहीं दी जा रही है। यहाँ पर आपको कोई तो इंफॉर्मेशन दिया है और उसको एनालाइज करके आपको यहाँ पे फाइनली जैसे इस क्वेश्चन में पूछना है एक्सेंट्रिसिटी तक पहुँचना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। ऑलराइट, जे सिलेबस का चेंज हो गया है, हाँ कोई बहुत मेजर चेंज नहीं हुआ है, छोटे मोटी चीजें चेंज हुई, ठीक है, और वो भी चेंज हुआ है that is for 2023 not for 2022, ठीक है। सो जो भी एड ऑन हुए हैं चीजें वो हम एडिशनली यहाँ पे इंक्लूड कर लेंगे अपने डिस्कशन में, ठीक है। अ, जहाँ तक मुझे लग रहा है एक मेजर जो यहाँ पे चेंज है दैट इज, अ, 2023 में स्टैटिस्टिक्स के भी क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो in your, uh, JEE advance paper, statistics के क्वेश्चंस जो यहाँ पे जेईई मेन तक तो इस लेवल तक तो पढ़ते ही थे, है ना, jee advanced में भी उस तरह के क्वेश्चंस अभी यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलेंगे। हम्म, यार टेंशन नहीं है ज़्यादा। और आपको अगर पता नहीं है कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, jee advanced 2021 की जो वेबसाइट है उसको अगर आप क्लिक करोगे, ओपन करोगे, तो वहाँ पर आपको ऊपर ही कहीं ना कहीं लिंक मिल जाएगा रिवाइज सिलेबस फॉर 2023, ठीक है। It is not a major change, इतना चेंज नहीं है कि यहाँ पर हमने जो पढ़े हुए हैं, जो हमने यहाँ पे प्लेलिस्ट अभी क्रिएट करी है उसको फिर से रिवाइज करना पड़ेगा। सीक्वेंस सीरीज, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सब ट्रिग्नोमेट्री सब वैसे ही पढ़ना है आपको, ठीक है, कोई उसके अंदर ऐसा चेंज नहीं आने वाला। ओके, तो यहाँ पर जो है सौरभ ऑलरेडी इसके बी आंसर तक पहुँच रहा है। Let us check B answer correct है क्या इस क्वेश्चन में? I guess yes, you are right, B answer I guess इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखो क्या दिया है, हमारे पास में एक एलिप्स है, एक एलिप्स है हमारे पास में, an ellipse has OB as semi minor axis. Semi minor axis वाला कौन सा लोकेशन होगा आपका? ओरिजिन से लेके अगर आप किसी एक एंड पॉइंट तक चले जाते हो, ठीक है, कहां पे? जहां पे आपका थोड़ा सा कंप्रेशन है, है ना। तो ये छोटा वाला कौन सा है? वाई एक्सिस है आपका छोटा वाला, ठीक है। तो यहाँ पे बी से लेके बी डैश तक अगर आप आओगे तो ये पूरा का पूरा आपका सेमी, सॉरी पूरा का पूरा आपका यहाँ पे माइनर एक्सिस है, उसका आधा कर देंगे तो ये सेमी माइनर एक्सिस हो जाएगा। मतलब ओ से लेके बी तक का जो डिस्टेंस है वो आपका क्या है? सेमी माइनर एक्सिस है, ऐसा ये कह रहा है। बढ़िया बात है, मतलब इस पॉइंट का नाम वो बी देना चाहता है, ये हमें समझ में आया। अच्छा, an ellipse has OB as semi minor axis, बढ़िया बात है। And F and F dash are the foci. Focus के वैल्यूज यहाँ पे थोड़े से प्लॉट करके देख लेते हैं हम। फोकस एक तो यहाँ पे मान लेते हैं, ये आपका एफ हो गया, यहाँ पे कहीं मान लेते हैं सिमेट्रिकली लोकेटेड, ये आपका एफ डैश हो गया, ठीक है। एफ एंड एफ डैश और बी हमें यहाँ पे अभी दिख रहा है। अभी बोल रहा है कि ये जो एंगल है ना, F B F F dash, F B F dash जो आपका यहाँ पे एंगल है, इसका कुछ तो करना है आपको, ठीक है। तो पहले तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि क्या करना है। तो यहां पर दिया है कि F B F dash is right angle. अरे वाह, बहुत ही बढ़िया चीज है। ये आपको दिया है कि ये राइट एंगल है। Then the eccentricity of the ellipse कितना होना चाहिए। अब ऐसे देख के फील नहीं होता है कि, अ, जो है यहाँ पे कुछ डेटा दिया है, लेकिन जो ज्योमेट्री यहाँ पे इसने बताई है वो अपने आप में बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको दे रही है। आपको वो इंफॉर्मेशन अब ये ज्योमेट्री देख के निकालना है और फिर अपने क्वेश्चन को आगे प्रोसीड करना। तो यहां पर पहली बात तो मुझे बताओ कि, अ, आपका जो ये बी वाला पॉइंट है ये सिमेट्रिकली लोकेटेड पॉइंट है from F and F dash, symmetrically located है कि नहीं। तो आप यहाँ पे बिना किसी प्रूफ वगैरह के ये बेसिकली फील कर पा रहे हो कि बी से लेके एफ डैश का डिस्टेंस और बी से लेके एफ का डिस्टेंस सेम आना चाहिए, ये दोनों आपके डिस्टेंसेस सेम है। और क्या है यहाँ पर, अगर आप ट्रायंगल राइट हैंड साइड वाला और ट्रायंगल लेफ्ट हैंड साइड वाला देखते हो तो यहाँ पे 90 डिग्री एंगल्स भी आपको नजर आते हैं और बीच का एक साइड आपका कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप बेसिकली, अ, राइट एंगल, हाइपोटेनस और कोई तो एक side R H S congruency देख पा रहे हो। आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी जैसे आप यहाँ पर देखते हो वैसे आपको पता चलता है कि अच्छा करस्पॉन्डिंग एंगल्स यहाँ पे आपके सेम होना चाहिए, मतलब आपका ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल हो जाएगा। ये दोनों एंगल अगर आपके इक्वल हो जाएंगे तो ये 90 डिग्री के दो टुकड़े हैं, मतलब ये 45 डिग्री 45 डिग्री हो जाएंगे। अगर ये आपका डॉट जो एंगल है 45 डिग्री हो गया तो इधर वाला एंगल भी आपका कितना हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके क्या हो गए, 45 डिग्री एंगल्स हो गए। अगर आपके 45 डिग्री एंगल्स होते हैं तो आपको यहां पर क्या इंफॉर्मेशन है कि ये तो आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। जैसे आप कहते हो कि ये जो राइट हैंड साइड में बना हुआ ट्रायंगल ये आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल है, तो आपका यहाँ पे जो ओ से लेके एफ डैश तक का डिस्टेंस है और ओ से लेके बी तक का डिस्टेंस है ये इक्वल हो जाएंगे। ये सुनो, ओ से लेके एफ डैश तक का डिस्टेंस और ओ से लेके बी तक का डिस्टेंस इक्वल हो जाना चाहिए इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से। इंफॉर्मेशन उसने कितना दिया है, इतना सही दिया है, छोटा सा इंफॉर्मेशन कि यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे अब रोल करते आ रहा है क्वेश्चन के इंफॉर्मेशन के साथ में, ठीक है। तो O F dash, O F dash आपका यहाँ पर जो डिस्टेंस है ये फोकस का डिस्टेंस है। मैं अगर अपने फॉर्मूले के लैंग्वेज में बोलूं तो ये किसके बराबर होना चाहिए, ए के बराबर होना चाहिए।
और जो OB है, अगर मैं यहाँ पे फॉर्मूले के सेंस में बोलूं तो ये जो OB है ये बेसिकली आपका B के बराबर होता है। So what we get from here is कि E का जो वैल्यू है वो B अपॉन A के बराबर है। E का जो वैल्यू है वो B अपॉन A के बराबर है, ऐसा यहाँ पे हमें पता चला। लेकिन इन जनरल जो हमारा A, B और E का रिलेशन है वो तो हमेशा वर्क कर ही रहा है ना। तो हमारा जो रिलेशन है वो क्या है, हमारा रिलेशन है कि B square is equal to A square into one minus E square. तो जैसे ही आपने यहाँ पे इसको डिवाइड किया आपको क्या मिलेगा, B अपॉन A का whole square is equal to one minus E square. तो B अपॉन A की वैल्यू आप यहाँ पे E इस्तेमाल कर लो तो आपको यहाँ पर मिलता क्या है, E square is equal to one minus E square, मतलब two E square is equal to one, मतलब आपको यहाँ पे E is equal to one by root two मिलना चाहिए। ठीक है, E is equal to one by root two, clear है। So B is the right answer for this particular question. Data use करते आपको आना चाहिए। अच्छा, यहाँ पर एक बात छोटी, छोटी सी आप बस इतना ही समझ लो कि आपके दिमाग में अगर कल का लेक्चर अगर अच्छे तरीके से बैठ गया है ना, आपको फिगर पता चल गया हॉरिजॉन्टल एलिप्स के लिए, है ना, वर्टिकल डायरेक्ट्रिक्स होती है, फोकस जो है वो एक्स एक्सिस के ऊपर होते हैं, है ना, ए लेंथ कितना है, ए बाई ई लेंथ कितना है, ए ई लेंथ कितना है, ठीक है, अ, ये सारे डिस्टेंसेस आपको अगर क्लियर है तो आपको अब यहाँ पे इस तरह के क्वेश्चंस तो करने में कभी दिक्कत आनी नहीं चाहिए, है ना। ये सारे क्योंकि आपके फिगर और वो जो सिंपल सिंपल से आपके इक्वेशन से फॉर्मुलेस हैं उन पे बेस्ड ये सारे क्वेश्चन आपके चल रहे हैं। लेकिन देखो कितने सारे क्वेश्चन हम कर पा रहे हैं, काफी सारे क्वेश्चन है यार ये, है ना। कंसिडरिंग कि हमने अभी जो है पढ़ा काफी कम है, लेक्चर वन ही बस यहाँ पर बेसिक लेवल पे हमारा हुआ है, and we are still able to do questions like this. Again JEE main 2020 में आ चुका है सवाल, jee main 2020 का सवाल क्रैक कर सकते हैं सारे बच्चे यहाँ पे, देखो ध्यान से। Okay, E is always positive. हाँ बेटा, एक्सेंट्रिसिटी जो है हमेशा पॉजिटिव ही होगा, आप यहाँ पे प्लस माइनस एक्सपेक्ट मत करना। यहाँ पे eccentricity is the ratio of the distances, है ना, P S and P M. तो डिस्टेंस क्योंकि हमेशा पॉजिटिव होता है तो उसका रेशियो भी आपका पॉजिटिव ही निकल कर आएगा। एक्सेंट्रिसिटी का जो वैल्यू हमें यहाँ पे, अ, एलिप्स का मिलता है that is always a fractional value, है ना। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सारे ऑप्शंस उसने भी फ्रैक्शन दिए थे, लेकिन हमने एक्चुअली कैलकुलेट किया तो ये वाला फ्रैक्शन हमारा करेक्टली निकल के आ रहा है, ठीक है। Alright, let us do JEE main, JEE main 2020, इसका jee advanced करेंगे। If the distance between the foci of an ellipse is this much, तो भाई पहले तो मुझे बताओ कि दिमाग में फिगर बन गया, आपके दिमाग में एक एलिप्स बन गया होगा, ठीक है, उसके फोकस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। ये ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है वैसे, आपको अगर दिख रहा है तो बहुत ही बढ़िया बात है। अगर ये एस वन एस टू आपके फोकस हैं तो यहाँ पर ये ए कॉमा जीरो पे होता है, ये माइनस ए कॉमा पे जीरो होता है, तो A comma zero minus A comma zero के बीच में डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एस वन एस टू जो दो फोकस के बीच का डिस्टेंस है वो कितना होता है, वो टू ए ई के बराबर होता है। इधर ए इधर ए, टोटल टू ए। ये दिया हुआ है उसने यहाँ पे छह के बराबर, मतलब आपको यहाँ पे ए का वैल्यू दिया हुआ है तीन के बराबर। बढ़िया इक्वेशन है, संभाल लो इसको, ठीक है। और क्या दिया है, and the distance between the directrix, directrices जो यहाँ पे दिया हुआ है, एक डायरेक्ट्रिक्स इस तरफ होगी, एक डायरेक्ट्रिक्स इस तरफ होगी, इनके बीच का डिस्टेंस दिया है आपको, इनके बीच का डिस्टेंस दिया है आपको बारह के बराबर, ठीक है। So, uh, let us call this point M one, let us call that point M two, है ना। ये एम वन एम टू जो आपके यहाँ पे डिस्टेंसेस हैं, uh, अगर आप इनको एनालाइज करना चाह रहे हो तो पहले तो ये बताओ कि ये वाला डिस्टेंस कितना होता है आपको, यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये तो ए बाई ई के बराबर होता है ना, ये वाला भी ए बाई ई के बराबर डिस्टेंस है। मतलब आपको यहाँ पे जो एम वन एम टू के बीच का डिस्टेंस दिख रहा है ये तो two times of A by E के बराबर होना चाहिए। एक डायरेक्ट्रिक्स ए बाई ई पे है, दूसरी directrix minus A by E पे है, तो उनके बीच में डिस्टेंस कितना हो जाएगा, two times of A by E हो जाएगा। और इसकी वैल्यू कितनी दी है आपको, इसकी वैल्यू आपको बारह के बराबर दी है। फिर से टू कैंसिल कर दो तो ए बाई ई का वैल्यू इसका मतलब आपका छह के बराबर है। इन दोनों को आपको सॉल्व करना है और चुपचाप शांति से ए और ई के वैल्यूज निकाल लो। कैसे निकालोगे, एक बार मल्टीप्लाई कर लो, एक बार डिवाइड कर लो। अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे ई और ई कैंसिल हो जाएंगे, मेरे पास में ए स्क्वायर आ जाएगा। ए स्क्वायर का वैल्यू कितना आ रहा है, A square is equal to eighteen आ रहा है। और अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करूंगा तो मेरे पास में ई स्क्वायर का आंसर आ रहा है। ई स्क्वायर का आंसर आएगा, दोनों को डिवाइड करेंगे तो ई स्क्वायर का वैल्यू कितना आएगा, डिवाइड करके वन बाई टू आएगा। एक बार चेक कर लें सारे बच्चे, एक बार डिवाइड किया, एक बार मल्टीप्लाई किया। आपके पास में अब यहाँ पे दोनों वैल्यूज अगर आ गए हैं तो आप यहाँ पे फिर से वही हिडन वाला रिजल्ट आपने इस्तेमाल कर सकते हो जो हमेशा ही होता है, लेकिन कहीं दिया हुआ नहीं होता हमें, लेकिन पता होना चाहिए कि हाँ वो तो हमेशा वर्क करेगा। ये कौन सा वाला, B square is equal to A square into one minus E square, right. लेकिन आपने हर बार ये चेक कर लेना चाहिए कि आपका इसमें जो क्वेश्चन है वो, अ, कौन सा वाला एलिप्स का क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है। अभी मैंने जो फिगर बनाया है और जिस हिसाब से मैंने अपनी वैल्यूज लिखी हैं, मैंने खुद ने मान लिया कि यहाँ पर जो डिस्कशन चल रहा है वो हॉरिजॉन्टल एलिप्स का चल रहा है। आप यहाँ पे स्टार्टिंग से ही मान सकते थे क्योंकि ऐसा जिसमें कुछ मेंशन नहीं है, यहाँ पे कोई डिस्टेंसेस मेंशन नहीं, आप यहाँ पे स्टार्टिंग से ही मान सकते थे कि ये वर्टिकल एलिप्स है, लेकिन we are more comfortable with horizontal ellipse, ठीक है। तो हम पहले तो यही बनाते हैं, और अगर मैं ये वाला बना रहा हूं तो इस पर्टिकुलर एलिप्स के लिए इक्वेशन तो यही वाली काम करती है, B square is equal to A square into one minus E square. Unless until you are forced to take vertical ellipse, आप यहाँ पे हॉरिजॉन्टल वाले लेके कैलकुलेशन करोगे, ठीक है। अ, लेकिन अगर वर्टिकल ले रहे हो तो उसके अंदर फॉर्मूला दूसरा वाला वर्क करना पड़ता है, A square is equal to B square into one minus E square, ये याद रखना, ठीक है। यहाँ पे अभी जो मैंने फिगर बनाया है, जैसे मैंने अपनी इक्वेशंस बनाए हैं, उसके चलते यहाँ पर आपकी इक्वेशन ऐसी दिखाई देनी चाहिए। तो बहुत ही बढ़िया बात है, बी स्क्वायर की वैल्यू तक मुझे पहुंचना है। बी स्क्वायर की वैल्यू तक वैसे मुझे क्यों पहुंचना है? हाँ पहुंचना है, मुझे एल आर निकालना है, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे अगर बी स्क्वायर पता होगा तो उससे फायदा तो होगा। So B square is equal to A square, A square का वैल्यू है अठारह के बराबर, ई स्क्वायर का वैल्यू वन बाई टू के बराबर, तो ये कितना आ गया बी स्क्वायर का वैल्यू आपका नाइन के बराबर। ये तो अच्छा आंसर है। तो मेरे पास में इसका मतलब ए स्क्वायर भी काफी अच्छा आंसर है, ई स्क्वायर भी अच्छा आंसर है, बी स्क्वायर भी अच्छा आंसर है। मुझे क्या चाहिए? मुझे तो लेकिन एल आर चाहिए। तो एल आर का फॉर्मूला क्या होता है? Therefore length of L R, Length of L R हमें इस पर्टिकुलर एलिप्स के लिए पता है two b square by a के बराबर होता है, ठीक है। तो two b square, b square का वैल्यू कितना है, सीधा सीधा नाइन के बराबर, तो डाल दो। और ए का वैल्यू कितना है, अब ये ए का वैल्यू डालते समय आपको अंडर रूट एटीन लिखना पड़ेगा, ठीक है, और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो टू के साथ में आपको यहाँ पे नाइन है, एटीन में से आप नाइन अगर बाहर निकालते हो तो ये थ्री बन के बाहर आता है, रूट टू यहाँ पर बचेगा। थ्री से कैंसिल करो, रूट टू से कैंसिल करो, तो आपको थ्री रूट टू फाइनल आंसर मिलेगा। थ्री रूट टू यहाँ पर जो है आपका एल आर का फाइनल आंसर है, सिंपल है ना, थ्री रूट टू, बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर। JEE main ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन है, राइट। सो इस तरह के सीधे सीधे है ना लेक्चर वन लेक्चर टू पे बेस्ड क्वेश्चंस भी आपको मिल रहे हैं। ऑलराइट, चलो कॉन्फिडेंस आ रहा होगा धीरे धीरे, इस क्वेश्चन में कम नहीं होने देंगे कॉन्फिडेंस, है ना। आईआईटी JEE 2012 का सवाल है। ऑलराइट, तो एक बार सवाल पढ़ लें सारे बच्चे अच्छे तरीके से, फिर इसको जो है हम एनालाइज करना स्टार्ट करेंगे। एलिप्स दिया यहाँ पर पहला वाला x square upon nine plus y square upon four is equal to one, बढ़िया बात है। It is inscribed inside a rectangle whose sides are parallel to the coordinate axis, है ना। इंस्क्राइब्ड का मतलब क्या होता है? इंस्क्राइब्ड मतलब ये अंदर, अंदर वाले को इंस्क्राइब्ड बोलते हैं, बाहर वाले को सर्कमस्क्राइब्ड बोलते हैं, ठीक है। सरकम सर्कल और इन सर्कल याद आ रहा है, तो वही टर्मिनोलॉजीज यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिल रही है। तो एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल के अंदर ये वाला एलिप्स अच्छे तरीके से है ना इंस्क्राइब्ड है, मतलब आपके रेक्टेंगल के चारों साइड्स को ये टच करते हुए बन रहा है, ऐसा आपको फिगर इमेजिन करना है, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, another ellipse E two passing through the point zero comma four circumscribes the rectangle, मतलब ई टू जो है वो और बड़ा है क्योंकि वो रेक्टेंगल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है, मतलब वो रेक्टेंगल के जो वर्टाइसेस हैं वहाँ से पास कर रहा है। अब अलग से यहाँ पर हमने ट्रायंगल के लिए तो सरकम सर्कल का मतलब समझा हुआ है, हमने ट्रायंगल के लिए इन सर्कल का मतलब समझा हुआ है, ठीक है। सो I don't think यहाँ पर आपको अलग से जो है इन टर्म्स को समझने की जरूरत है कि रेक्टेंगल का सरकम सर्कल क्या होगा या फिर रेक्टेंगल को सर्कमस्क्राइब करने का मतलब क्या होगा। यह I guess काफी अंडरस्टूड है कि रेक्टेंगल को सर्कमस्क्राइब करना है, इसका मतलब आपके जो रेक्टेंगल के वर्टाइसेस हैं वहाँ से ई टू को पास करवाना है, और अगर आर के साथ में ये वाला एलिप्स इंस्क्राइब करवाना है, इंस्क्राइब करवाना है तो आपका जो रेक्टेंगल के साइड से उसको टच करते हुए आपको ये इवन एलिप्स इसका मतलब दिख रहा होगा। ये अंडरस्टूड सी बात है, है ना। यहाँ पे ये डाउट नहीं होना चाहिए कि हमको तो कभी ऐसा अलग से थ्योरी में पॉइंट नहीं लिखाया कि रेक्टेंगल को अगर एलिप्स इंस्क्राइब करेगा तो मैं कैसा फोटो बनाऊँगा, मेरे को तो पता ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें ये सारी चीजें खुद से आना चाहिए करती है क्योंकि बहुत ही बेसिक आइडिया है, ठीक है। तो ये दोनों नाम आपको अगर यहाँ पे क्लियर है तो हम अभी यहाँ पर इसका जो थोड़ा सा फिगर है उसको एनालाइज करना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान से देखते जाएँ। I hope सारे बच्चों ने यहाँ पर अपना साइड से फिगर तो बना लिया होगा। यस, ऑलराइट। सो यहाँ पे आपके एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के ऊपर एक पहले तो आप एलिप्स बना लो, ठीक है। X square upon nine plus y square upon four is equal to one, मतलब यहाँ पर आपका जो एलिप्स है वो हॉरिजॉन्टल एलिप्स बनेगा, ठीक है। जहाँ पे ए का वैल्यू आपका कितना है, ए का वैल्यू आपका इस पर्टिकुलर एलिप्स के अंदर जो आपका E1 ellipse है, क्योंकि दो ellipse है तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर लेते हैं। आपका जो E1 ellipse है उसके अंदर ए का वैल्यू आपका कितना है, थ्री के बराबर है, और बी का वैल्यू आपका कितना है, दो के बराबर, ठीक है, this we know. Alright, तो ये क्या है, ये तो इंस्क्राइब्ड है किसी एक रेक्टेंगल में जिसके साइड्स कोऑर्डिनेट एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। तो आप ऐसे कुछ रेक्टेंगल ही सोचोगे कि एक रेक्टेंगल के अंदर एग्जैक्टली ये फिट बैठ जाए, ठीक है। अच्छा, और फिर यहाँ पर क्या कर रहे हो, अब आप एक E2 ellipse इमेजिन करोगे जो सर्कमस्क्राइब करेगा रेक्टेंगल को, मतलब रेक्टेंगल के जो ऑलरेडी यहाँ पे एग्जिस्टिंग चार वर्टिसेस आपको दिखाई दे रहे हैं, वहाँ से आपका वो E2 पास होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपने कुछ अपना E2 imagine करना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप क्लियर हो गया सारे बच्चों को। पहले हमने यहाँ पर जो है अपना E1 imagine किया, फिर आपको R पता चला और फिर आपको R के वर्टिसेस का इस्तेमाल करके अपना E2 पता चला। अब यहाँ पर कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन आपको एडिशनली अवेलेबल है। एक इंफॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे क्लियरली दी हुई है वो कौन सी है कि आपका जो E2 है वो 0,4 से पास होता है, ठीक है। So there is this point 0,4 जहाँ से आपका E2 पास हो रहा है। लेकिन आप यहाँ पे अब और क्या इंफॉर्मेशन यहाँ पे खुद से डिड्यूस कर सकते हो, खुद से यहाँ पे निकाल सकते हो, वो क्या है कि अगर ellipse के ए और बी के वैल्यूज आपको पता है, मतलब आपको ये पता है कि ellipse का सेमी मेजर एक्सिस जो है वो तीन के बराबर होना चाहिए और सेमी माइनर एक्सिस जो है वो दो के बराबर होना चाहिए। अब क्योंकि रेक्टेंगल के अंदर ये इंस्क्राइब्ड है, इसीलिए अगर मैं इस पर्टिकुलर वर्टेक्स की बात करूँ तो ये जो आपका वर्टेक्स है, let us call this point A, ये पक्के से थ्री कॉमा टू होना चाहिए। फिगर देख के आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये थ्री कॉमा टू होना चाहिए। कितना होना चाहिए? Three comma two. So again what we see from here, what we see from here is कि हम यहाँ पे अब E2 के बारे में दो इंफॉर्मेशंस जानते हैं। एक तो ये कि वो ए से पास होगा और एक तो ये कि वो पी से भी पास होगा। और ये क्वेश्चन फिर से कैसा बन जाएगा, जैसे कि अभी अभी हमने क्लास इलस्ट्रेशन किया है। आपको ये तो दिख ही रहा है ना कि आपको जो E2 फाइंड करना है उसका सेंटर ओरिजिन है और ये आपका स्टैंडर्ड ellipse है। मतलब इसकी इक्वेशन अगर मैं इमेजिन करूँगा तो इसकी इक्वेशन फॉर श्योर मैंने कैसी इमेजिन करनी चाहिए, E2 की इक्वेशन मैंने इमेजिन करनी चाहिए something like this, x square upon a square plus y square upon b square is equal to one. I just need values of a and b for this particular ellipse. और यहाँ पे इसको फाइंड करने के लिए मेरे पास में दो पॉइंट्स इनपुट में मुझे मिल रहे हैं, तो हम इसके अंदर इनपुट डालते हैं p का वैल्यू और a का वैल्यू, और यहाँ से हम एक्सपेक्ट करेंगे कि दो इक्वेशन सॉल्व करके हमारे पास इक्वेशन आ जाएगा। अगर इक्वेशन आ जाएगा तो एक्सेंट्रिसिटी निकालना कोई बड़ी बात बचती थोड़ी है, है ना। अच्छा, इक्वेशन पूरा ना भी लिखें तो भी चलेगा, मेरे ख्याल से ए और बी की वैल्यू तक ही पहुँचना है बेसिकली, ठीक है। सो बढ़िया बात है, हमें फाइनल इक्वेशन लिखने की भी जरूरत नहीं। तो आप तो पहली बात तो पी पॉइंट जो है जीरो कॉमा फोर वो इसके अंदर डालो, और आपका जो ए पॉइंट है थ्री कॉमा टू वो भी इसके अंदर डालो। दो इक्वेशन बना के सॉल्व करो ए और बी के लिए। Alright, so what we will get, What we get, we get two equations in A and B. और ये jee advanced का क्वेश्चन चल रहा है, है ना, तो बढ़िया बात है यार, jee advanced तो हम क्रैक कर रहे हैं बढ़िया आराम से। Zero comma four, zero comma four अगर आप यहाँ पे डालते हो तो आपको क्या मिलता है, zero plus sixteen upon b square is equal to one, मतलब बी स्क्वायर का वैल्यू आपका सोलह के बराबर है, ये आपको पता चला, ठीक है। अच्छा, अगर मैं थ्री कॉमा टू डालता हूं तो क्या हो जाएगा, this is done and what else, अगर मैं थ्री डालता हूं तो यहाँ पे नाइन अपॉन ए स्क्वायर बन रहा है, और अगर मैं यहाँ पे y की वैल्यू टू डालता हूं तो ये फोर बन रहा है, और बी स्क्वायर का वैल्यू क्योंकि मेरे पास में ऑलरेडी है तो उसको भी मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ सोलह के बराबर। तो again I can solve this equation pretty easily, nine upon a square, nine upon a square is equal to one minus one by four बन रहा है क्या, एक बार चेक कर लो, one minus one by four तो ये कितना हो जाएगा, three by four. Nine upon a square is equal to three by four, three cancel करो, फोर क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ए स्क्वायर का वैल्यू आपको मिल रहा है बारह के बराबर। ग्रेट। तो आपको अगर एक्सेंट्रिसिटी निकालना है तो वैसे तो इक्वेशन लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन तब भी लिख लो, चलो क्या दिक्कत है, है ना। एक्स स्क्वायर अपॉन बारह प्लस वाई स्क्वायर अपॉन सोलह is equal to one becomes the equation of the ellipse, जिसका एक्सेंट्रिसिटी आपको फाइंड करके बताना। तो एक्सेंट्रिसिटी फाइंड कैसे करते हैं उसका तो मैंने आइडिया आपको लास्ट क्लास में बहुत बढ़िया तरीके से दे दिया था। आप यहाँ पे ये मत सोचो कि इसके अंदर ये हॉरिजॉन्टल एलिप्स है या वर्टिकल एलिप्स है, वैसे ये वर्टिकल एलिप्स है, दिखाई दे रहा है, वैसे फिगर से भी पता चला था कि वर्टिकल एलिप्स बनने वाले, ठीक है, लेकिन इतना अच्छा फिगर एग्जाम में बनाएंगे इसकी गारंटी थोड़ी होती है, ठीक है, लेकिन तब भी आप इक्वेशन के ऊपर हमेशा भरोसा कर सकते हो। रफ फिगर के ऊपर भरोसा करना सही नहीं होता, लेकिन इक्वेशन के ऊपर आप डेफिनेटली भरोसा कर सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्योंकि बी स्क्वायर बड़ा दिख रहा है ना, तो ये वर्टिकल एलिप्स पक्के से है। लेकिन हम यहाँ पे एक्सेंट्रिसिटी निकालते समय ये सब सोचते नहीं है, हम एक्सेंट्रिसिटी निकालने के लिए सोचते क्या है कि eccentricity is equal to under root के अंदर वन माइनस छोटे का स्क्वायर अपॉन बड़े का स्क्वायर, छोटे का स्क्वायर अपॉन बड़े का स्क्वायर, मतलब ये ऐसा कुछ हो जाएगा आपके पास अंडर रूट के अंदर वन बाय फोर मतलब वन बाई टू। देखो एक बार कैलकुलेशंस, छोटे का स्क्वायर ये ऑलरेडी ए स्क्वायर है, ठीक है, इसको फर्दर स्क्वायर मत कर देना, और ये ऑलरेडी बी स्क्वायर है, इसको फर्दर स्क्वायर मत कर देना, ठीक है, छोटे का स्क्वायर अपॉन बड़े का स्क्वायर, आपको यहां पर कितना मिलता है वन बाई टू के बराबर आपको अपनी एक्सेंट्रिसिटी मिलती है। Again it was a pretty easy question, लेकिन हाँ यहां पर हमने जो क्लास इलस्ट्रेशन किया था उसके अंदर सीधा सीधा दे दिया था कि आपका जो एलिप्स है वो इन दोनों पॉइंट से पास होगा। इसने क्या किया, इसने थोड़ी चालाकी करी, इसने बोला कि नहीं हम यहाँ पे सीधे सीधे नहीं देंगे बच्चों को, एक पॉइंट तो दे देंगे, दूसरा पॉइंट बच्चों को फिगर से निकालना पड़ेगा कि एक और पॉइंट है इसके ऊपर जो हम बता सकते हैं कि कौन सा पॉइंट इसके ऊपर सेटिस्फाई कर रहे हैं। So three comma two was that point जो इसको सेटिस्फाई कर रहा था। पढ़ना क्लियर हो, मतलब आपका आंसर कौन सा होना चाहिए यहाँ पे, सी आंसर आपका करेक्ट होना चाहिए। One point two is the answer for this question. Crack कर लिया था सारे बच्चों ने खुद से jee advanced का क्वेश्चन? यस, बहुत बढ़िया। तो क्या आप अगला वाला भी क्रैक कर सकते हैं? This is a good question, this will feel like JEE का क्वेश्चन है ना। इसके पहले वाले में ऐसा लगा नहीं कि हम jee advanced का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, but this one will feel like that. देखो एक बार क्या दिया, मिक्स कर दिया इसने, इनको मिक्स करना बहुत पसंद है आपको। यहाँ पे conic सेक्शन का क्वेश्चन जो है ना, और इसलिए यहाँ पर जो है conic सेक्शन का वेटेज कितना है, हमेशा ये सवाल होना चाहिए। conic सेक्शन का वेटेज कितना है, है ना। parabola का इंडिविजुअल वेटेज, एलिप्स का इंडिविजुअल वेटेज, हाइपरबोला का इंडिविजुअल वेटेज कभी भी हमने सोचना भी नहीं चाहिए। अब ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर क्योंकि एलिप्स भी है और parabola भी है, तो इसको मैं एलिप्स का क्वेश्चन क्यों बोलूँ, ये तो conic सेक्शन का क्वेश्चन हो गया, इसके अंदर सब है, ठीक है। और ये एकमात्र सवाल नहीं है, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं आपको जो यहाँ पे jee advanced में मिलते हैं, जिसके अंदर आपको मल्टीपल फिगर्स देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। So make sure that you are comfortable with all the chapters, है ना। ऐसा नहीं चलेगा कि आपने conic सेक्शन में ना केवल parabola कर लिया, केवल एलिप्स कर लिया, ऐसा नहीं। आपको अगर jee advanced के क्वेश्चंस करेक्ट करना है तो आपको यहाँ पे सारी चीजें इस्तेमाल करते आनी चाहिए, ठीक है। ये एक सिंगल चैप्टर ऐसा मानो, मानो तो भी चलेगा। चलो, तो यहाँ पर थोड़ी सी मेहनत करवा रहा है ये। हमारे पास में एक एलिप्स है, है ना। एलिप्स की इक्वेशन देखिए, हमें पता चल रहा है कि यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल वाला सिचुएशन है, हॉरिजॉन्टल एलिप्स है। ये कैसे पता चल रहा है? आप अपने एलिप्स की इक्वेशन को देख लो पहले एक बार। एलिप्स की इक्वेशन मेरे पास में यहाँ पे x square upon four plus y square upon one is equal to one, है ना। फोर से डिवाइड करो, फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे कैंसिल नहीं होगा। तो आपका हॉरिजॉन्टली है ना प्लेस्ड एलिप्स है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो ये पी और क्यू जो पॉइंट्स बता रहा है वो क्या है, पॉइंट्स ऑफ एल आर है। अब ये जो हॉरिजॉन्टल एलिप्स के इसका एल आर कैसा होता है, वर्टिकल। मतलब आपके पास में यहाँ पे एक एल आर कहीं बन रहा होगा इस तरह से और एक एल आर आपका कहीं इस तरह से बन रहा होगा ना। Let these be the two L Rs, latus rectum of the given ellipse. तो एल आर के वैल्यूज आपकी यहाँ पर जो बनती है वो कहां से बनती है, वो परपेंडिकुलर कॉर्ड है from focus, perpendicular focal chord है बेसिकली, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे, अ, मार्क करना चाहते हो तो इसको फोकस वन और इसको फोकस टू मार्क कर सकते हो, है ना। बीच में आपके यहाँ पे सेंटर है which is zero zero obviously. लेकिन यहाँ पे अब आपको अपने ये जो दोनों एल आर हैं इनके नाम सोच समझ के देने पड़ेंगे, क्योंकि उसने यहाँ पे डिफाइन कर कर रखा है कि पी किसको बोलना है और क्यू किसको बोलना है। तो पी के लिए और क्यू के लिए उसने यहाँ पे कंडीशन ला के रखी कि जो पॉइंट्स एल आर के चार एंड पॉइंट्स हैं, एल आर के एंड पॉइंट्स कितने हैं, एक दो तीन चार। आपको यहाँ पे पी और क्यू किसको नाम देना है, जिसमें वाई के कोऑर्डिनेट्स नेगेटिव हैं, उसको आपको एल आर के एंड पॉइंट्स पी और क्यू नाम देना है, ठीक है। और भी हैं एंड पॉइंट्स, लेकिन हमें अभी डिस्कस नहीं करना उसके बारे में, हमें बस इन दोनों का डिस्कशन करना है। So let this be our point P and let this be our point Q, क्योंकि आपको यहाँ पे पता है कि एक्स वन वाई वन में वाई वन नेगेटिव होगा और यहाँ पर एक्स टू वाई टू में वाई टू भी नेगेटिव होगा अगर आप एक्स एक्सिस के नीचे हो तो। एक्स के ऊपर कोई कंडीशन ऐसा दी नहीं है, है ना। तो आप अगर पी पॉइंट इधर और क्यू पॉइंट उधर मार्क करना चाहते हो तो भी चलेगा, क्वेश्चन में कोई चेंज नहीं आएगा, आपके आंसर में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। But these are the two points that we need to now, uh, use as the given data, है ना। फिर क्या दिया है, then the equation of parabola, अभी तक तो एलिप्स चल रहा था। Then the equation of parabola with L R S P Q, एक नया parabola आपको सोचना है जिसके लिए पी क्यू लेटस रेक्टम है। तो पी क्यू अगर किसी parabola का एल आर है PQ अगर किसी parabola का LR है तो वो parabola कैसा होगा, क्या आप ये सोच पा रहे हो? अगर PQ आपके किसी parabola का LR है तो parabola का दिमाग में लाओ फिगर कि LR का जो मिड पॉइंट होता है parabola के केस में वो फोकस होता है। LR का मिड पॉइंट जो है फोकस होता है, मतलब यहाँ पर आपका फोकस y axis के ऊपर कहीं लाई करने वाला एक पॉइंट होना चाहिए, ठीक है, जो आपको parabola चाहिए उसका फोकस। और अगर आप यहाँ पे अपने parabola को इमेजिन करोगे तो या तो आप आपके उसमें अपवर्ड फेसिंग parabola बन सकता है या फिर एक डाउनवर्ड फेसिंग parabola भी बन सकता है। There are two possibilities and this question actually is a multi correct question. तो दोनों को ही आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंस देके सॉल्व करना पड़ेगा। आप ऐसे मतलब ऐसे मतलब छोड़ नहीं सकते हो किसी चीज को, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक तो ये सोच सकते हो कि यार एक parabola आपका ऐसा बन गया डाउनवर्ड फेसिंग, या फिर आप सोच सकते हो कि यहाँ पे आपका एक parabola अपवर्ड फेसिंग बन गया, ठीक है। These are the two options that we now have to solve and get our final answer. अब यहाँ पे हो सकता है कि, अ, आपको शॉर्टकट वगैरह अप्लाई करके मजा आ जाए, है ना। शॉर्टकट बेसिकली क्या है? Shortcut basically is, uh, trying to get to the answer without, without solving much of it, है ना। आप यहाँ पे अंडू का बटन नहीं है इसके अंदर, अरे यार इरेज ऑल इंक यहाँ पर लाइफ में पहली बार हुआ, लेकिन दुख कितना होता है वो आज पता चल गया मुझे। Okay, let me just quickly draw the figure again, है ना। इरेज ऑल इंक पे क्लिक हो गया यार, कितनी दुख की बात है। ओके, तो ये पॉइंट पी है आपका एक्स वन वाई वन और ये पॉइंट क्यू है आपका एक्स टू वाई टू, ठीक है। And what I was saying is कि आपके पास में यहाँ पे अगर ये एल आर है, ठीक है, ये अगर आपका एल आर है तो फिर आपका parabola कैसा कैसा बन सकता है वो हम डिस्कस कर रहे थे। हमने ये डिस्कस कर लिया था कि जो रिक्वायर्ड parabola उसका यहाँ पे मिड पॉइंट पे क्या आएगा, फोकस आएगा, ठीक है। And, uh, we also drew this figure, ऐसा कुछ बनना चाहिए या फिर ऐसा कुछ नीचे से बनना चाहिए, ठीक है। तो ये दो पॉसिबिलिटीज बेसिकली हमें यहाँ पे कैलकुलेट करके बतानी है। और मैं यहाँ पर आपको गाइड कर रहा था कि आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा शॉर्टकट के थ्रू भी सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, बट तभी यहाँ पर सीखना हमारा यहाँ पे क्लास में मेन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। So I will not be, uh, pushing that approach in my discussion. आप यहाँ पे अलग से ट्राई कर सकते हैं कि आपके उसमें ऑप्शन है, आप ऑप्शन चेकिंग कैसे करोगे कि आपको यहाँ पे जल्दी से अपने आंसर पता चल जाए, ठीक है। But that I will leave it up to you, है ना। ये सारे काम तो आप करते ही होंगे क्वेश्चन सॉल्व करते समय, आई होप सो। हम यहाँ पर मेथड के ऊपर चलते हैं कि यहाँ पर हमारी मेथड क्या होना चाहिए to get to the equation of parabolas. तो पहली बात तो ये कि, अ, मुझे यहाँ पे जानकारी अब पी और क्यू के बारे में तो होना ही चाहिए। So let us first forget कि हमें यहाँ पे आगे चल के parabola का डिस्कशन करना है। अ, let us first try to find the coordinates of P and Q.
और पी और क्यू कैसे निकलेंगे हमारे? पी और क्यू हमारे यहाँ पे end points of L R है, ठीक है। End points of L R निकालने के लिए आप यहाँ पर आ, क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे डायरेक्टली अगर आपको फॉर्मूले याद है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली अभी फोकस निकाल के भी यहाँ पर अपना काम चला सकते हो। सो आई वुड रिकमेंड कि हम यहाँ पे फोकस को निकाल लेते हैं। आपके उसमें यहाँ पे जो ellipse की इक्वेशन है वो कितनी है, ellipse की इक्वेशन है आपके उसमें यहाँ पे x square upon four plus y square upon one is equal to one. अगर मैं यहाँ पे फोकस तक पहुंचना चाहता हूं तो इसके फॉर्मूले में आता है एक्सेंट्रिसिटी, तो एक्सेंट्रिसिटी पहले हमने निकाल लेना चाहिए। एक्सेंट्रिसिटी कितना आएगा, अंडर रूट के अंदर वन माइनस छोटे का स्क्वायर अपॉन बड़े का स्क्वायर, मतलब ये आ जाएगा एक्सेंट्रिसिटी के वैल्यू आपका यहाँ पे रूट थ्री बाई टू के बराबर। एक्सेंट्रिसिटी आपके यहाँ पे रूट थ्री बाई टू है और ए का वैल्यू आपका दो के बराबर है, ये ए स्क्वायर है तो ए का वैल्यू कितना है, दो के बराबर है। तो आप अगर यहाँ पे फोकस के वैल्यूज अगर जानना चाहते हो तो फोकस आपका जाएगा कहाँ पे, plus minus root three comma zero पे जाएगा। एक बार चेक कर लें सर बच्चे, A comma zero, A E, A E comma zero है ना, तो आपके यहाँ पर जो फोकस जाएगा that would be plus minus root three comma zero. अच्छा, तो अगर plus minus root three comma zero यहाँ पर आपके वैल्यूज आ रहे हैं तो एक तो आपका रूट थ्री कॉमा जीरो यहाँ पर दिखाई देगा, minus root three comma zero आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है, ग्रेट। तो अब मुझे यहाँ पे अगर पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स चाहिए तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि x की वैल्यू तो आपकी रूट थ्री और माइनस रूट थ्री ही है, लेकिन पी और क्यू क्योंकि ellipse के ऊपर लाई करने वाले पॉइंट्स है तो I will use root three and minus root three as inputs in the equation of ellipse to get the value of y, ठीक है। Therefore for points P and Q, therefore for points P and Q I would say कि यहां पर x की वैल्यू तो आपको प्लस या माइनस रूट थ्री ही इस्तेमाल करनी है, इंप्लाइज आपको यहाँ पे इक्वेशन ऑफ ellipse में डाल के क्या मिलेगा, use in equation of ellipse, और ये अगर आप काम करते हो तो आपको यहां पर मिलता है three by four plus y square upon one is equal to one. इसका मतलब वाई स्क्वायर आपको कितना मिलेगा, वन बाय फोर के बराबर, मतलब वाई आपको यहां पर मिलेगा plus minus one by two के बराबर। तो प्लस वाले वाई के वैल्यूज तो आपको वैसे भी नहीं चाहिए, आपको माइनस वाले ही वैल्यूज चाहिए थे। मतलब आपको ये पता चल गया कि अब यहां पर y1 और y2 दोनों ही किसके बराबर हैं, माइनस वन बाई टू के बराबर है। We actually have the coordinates of P and Q now. हम यहाँ पर डायरेक्टली फॉर्मुलेज भी इस्तेमाल कर सकते हैं to get your answer, no doubt in that, ठीक है। आप अगर उसके साथ में कंफर्टेबल है तो वैसे भी अपने क्वेश्चन को आगे प्रोसीड कर सकते हैं। बट uh, क्योंकि अब यहाँ पर आपको सवाल कुछ अलग ही सॉल्व करना है तो let us draw new figure. हमारे पास एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के साथ में अब जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो ये है कि पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं। तो आपके पास में एक पॉइंट पी है जिसका कोऑर्डिनेट है आपके पास में यहाँ पे minus root three comma minus half, और एक पॉइंट आपके इसमें क्यू है जिसका कोऑर्डिनेट है root three comma minus half. इसको एल आर मानते हुए मुझे अब अपने parabola की इक्वेशन तक पहुंचना है। तो अब यहां पर आपको थोड़ा सा ये दिमाग में रखना पड़ेगा कि parabola की इक्वेशन अगर आपको यहां पे सोचनी है तो ये जो पी क्यू अभी रिप्रेजेंट कर रहा है ये parabola के लैंग्वेज में एल आर का लेंथ है, मतलब ये फोर ए की वैल्यू है।
ये अगर फोर ए की वैल्यू है तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिस्टेंस है आपका टू ए के बराबर है, मतलब टू ए का वैल्यू आपका यहाँ पे रूट थ्री के बराबर है। अगर टू ए का वैल्यू आपका यहाँ पे रूट थ्री के बराबर है, मतलब आपका यहाँ पर जो ए का वैल्यू है y square is equal to four a x, x square is equal to four a y, उस डायरेक्शन में अभी आपको सोचना स्टार्ट करना है, ठीक है। ये होगा कैसा parabola आपका वैसे, x square is equal to four a y या फिर x square is equal to minus four a y, है ना, इन दोनों में से एक parabola आपके यहाँ पे बनने वाला है, या इनफैक्ट दोनों बनने वाले हैं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर सबसे पहले पता चला कि यार ये जो डिस्टेंस है ना, ये आपका फिगर में टू ए के बराबर होता है, मतलब ए की वैल्यू मुझे यहाँ पे पता चल जाती है रूट थ्री बाई टू के बराबर। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इनका जो मिड पॉइंट है वहाँ पर फोकस देखो होगा ही होगा, इनके मिड पॉइंट पे फोकस तो होगा ही होगा, है ना। मतलब फोकस के कोऑर्डिनेट तो मेरे दिमाग में ऑलरेडी आ गए। फोकस के कोऑर्डिनेट कितने हो जाएँगे, this plus that upon two and this plus that upon two, तो जीरो कॉमा माइनस हाफ तो यहाँ पर मेरा फोकस है ही है। आपका जो एक्सिस होता है, एक्सिस ऑफ parabola, वो एल आर के परपेंडिकुलर होगा, एल आर के परपेंडिकुलर होगा, मतलब आपका एक्सिस कहाँ पे लाई कर रहा है, वाई एक्सिस के ऊपर। parabola का एक्सिस वाई एक्सिस है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। लेकिन मुझे चाहिए कि फोकस से कितना दूर मेरा वर्टेक्स होगा, मेरा वर्टेक्स फोकस से कितना दूर होगा। तो फोकस और वर्टेक्स के बीच में जो आपका डिस्टेंस होता है वो फॉर्मूले के लैंग्वेज में ए यूनिट्स के बराबर होता है। अगर पी से लेके क्यू तक का डिस्टेंस फोर ए है तो वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस आपका कितना हो जाएगा, वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस आपका ए के बराबर हो जाएगा। एंड जैसे कि हमने यहाँ पर अभी रियलाइज किया था कि फोर ए का वैल्यू अगर आप देखते हो तो आपको टू रूट थ्री मिलता है। फोर ए का वैल्यू मतलब पी क्यू का वैल्यू आपको टू रूट थ्री के बराबर मिलता है, मतलब ए का वैल्यू आपको कितना मिल रहा है, ए का वैल्यू आपको रूट थ्री अपॉन टू के बराबर मिल रहा है। तो मेरे वर्टेक्स की खोज में अगर मैं निकलूं तो मुझे यहाँ पे या तो ऊपर जाना चाहिए root three by two units या फिर मुझे नीचे आना चाहिए root three by two units. These are the two possibilities. मैं यहाँ पर या तो इस चीज को मेरा वर्टेक्स बोल सकता हूँ, let us call this vertex one, या फिर मैं इस चीज को अपना वर्टेक्स बोल सकता हूँ, let us call this vertex two. दो अलग-अलग पैराबोलास के दो अलग-अलग वर्टेक्स आपके निकलेंगे। जो वर्टेक्स वन यहाँ पर आपका निकलने वाला है वो कैसे निकल रहा है, आप root three by two distance ऊपर जा रहे हो, मतलब माइनस वन बाई टू में कुछ ऐड कर रहे हो, ठीक है, माइनस वन बाई टू में आप ऐड कर रहे हो, तो ये zero comma minus one by two plus root three by two बनेगा। या फिर आप वर्टेक्स ढूंढते ढूंढते नीचे भी जाओगे तो भी चलेगा। नीचे जाना है मतलब ऑलरेडी आप माइनस हाफ पे हो और आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है, कितना सब्ट्रैक्ट कर दिया, रूट थ्री बाई टू आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया, क्योंकि फोकस और वर्टेक्स आपका ए डिस्टेंस पे होता है। तो आपके यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट बनेगा वो कितना है, ये बनेगा zero comma minus half and minus root three by two. Clear है, minus half minus root three by two आपका दूसरा वाला वर्टेक्स आ गया। तो अब आपके यहाँ पर जो, अ, पैराबोलास बनेंगे उनकी इक्वेशन हम डायरेक्टली अब लिख सकते हैं। हमें यहाँ पे अब जो है कोई लोकस वोकस का आइडिया इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली लिखेंगे हम। अ, मेरे पास भी जो पहला वाला वर्टेक्स है उससे बनने वाला जो parabola बनेगा वो डाउनवर्ड फेसिंग बनेगा।
ठीक है। और ये जो दूसरा वाला वर्टेक्स है उससे बनने वाला जो parabola बनेगा, बनेगा वो अपवर्ड फेसिंग बनेगा। मतलब अगर मैं इनके स्टैंडर्ड फॉर्मुलेस की बात करूं तो मेरा जो parabola 1 बनना चाहिए, मेरा जो parabola 1 बनना चाहिए जिसका वर्टेक्स v1 है, तो मैं उसको किसके कंपेरेबल मानूंगा? मैं उसको x square is equal to minus four a y के कंपेरेबल मानूंगा। यहां पे देख लेना कि मैंने कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई इस्तेमाल किए हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे कैपिटल एक्स के प्लेस में एक्स माइनस एक्स वन आना चाहिए और कैपिटल वाई के प्लेस में वाई माइनस वाई वन आना चाहिए। एक्स माइनस एक्स वन में जो आपके यहाँ पे एक्स वन होता है वो कौन सा होता है? वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट होता है। तो वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है यहाँ पे? वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट आपका 0 है, ठीक है। और माइनस फोर ए, फोर ए क्या होता है? एल आर का लेंथ होता है। फोर ए का वैल्यू कितना है यहाँ पे? टू रूट थ्री के बराबर है, which is actually length of L R. वो आप यहाँ पे टू रूट थ्री सब्सटीट्यूट कर सकते हो। और उसके साथ में आपको यहाँ पे y की जगह डालना है y minus y one. y minus y one जो आप यहाँ पे डालते हो तो वाई वन क्या है? आपके यहाँ पे वर्टेक्स का y coordinate है, ठीक है। तो y minus y one में यहाँ पर आपको minus one by two plus root three by two इस्तेमाल करना है। और अभी आप यहाँ पे इसको सॉल्व करो, यहाँ पे स्क्वायर भी आना चाहिए, ठीक है। तो आपके यहाँ पर अभी इक्वेशन एक क्वेश्चन निकल कर आ रहा है, x square is equal to minus two root three y, और ये माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, और प्लस होने के बाद में जब ये टू रूट थ्री अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर क्या बनेगा, आपको मिल रहा है minus root three and plus three. एक बार चेक कर लेना सारे बच्चे। So if I take this on the left hand side, मेरे पास में आ रहा है x square plus two root three y is equal to three minus root three. This is the first expected answer. ये हमारा parabola 1 है which is downward facing. Downward facing वाला आपको यहाँ पे अभी एक आंसर मिल रहा है x square plus two root three y, x square plus two root three y, x square plus two root three y. Okay, मतलब ए और सी में से कोई एक है, एंड थ्री माइनस रूट थ्री हमारे पास आया है, मतलब सी आंसर हमारा करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। हमें क्या स्टैंडर्ड इक्वेशंस डायरेक्टली लिखते आ रही हैं, ये भी थोड़ा सा चेक कर लेना। parabola हमने पूरा पढ़ लिया है, ठीक है, रिवाइज कर लेना अगर ये वाला कॉन्सेप्ट आपको इस्तेमाल करने में दिक्कत आई तो, कि हमें यहाँ पे वर्टेक्स के वैल्यूज कैसे इस्तेमाल करने हैं ये आपको अभी तक पता वैसे चल गया होगा। parabola क्योंकि हमने कंप्लीट कर लिया। तो हमारा जो दूसरा parabola है जिसका वर्टेक्स v2 है वो अपवर्ड फेसिंग parabola है। इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन किससे मैच करेगा? इसका standard equation x square is equal to four a y से मैच करेगा। फिर से हम यहां पर क्या बोलेंगे कि x तो क्या है, x माइनस एक्स वन है, तो एक्स वन का वैल्यू तो आपका जीरो ही है, फोर ए का वैल्यू कितना है, टू रूट थ्री है, और y क्या है, y माइनस वाई वन है, और वाई वन का वैल्यू इस केस में कितना है हमारा, वाई वन का वैल्यू है नीचे वाला, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका minus one by two and minus root three by two. अब यहाँ पे आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करके देखो क्या बन रहा है, x square is equal to two root three y and minus minus यहाँ पे प्लस करवा दो और टू रूट थ्री मल्टीप्लाई करो तो हो जाएगा आपका root three and plus three, root three and plus three. And इसको अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में लेके आओ तो आपको मिलता है x square minus two root three y is equal to three plus root three.
ठीक है, x square minus two root three y is equal to three plus root three, मतलब आपका यहाँ पे बी आंसर करेक्ट होना चाहिए। So B and C are the correct answers for this particular question. ठीक है, चमका सवाल, क्या क्या स्टेप्स यहाँ पे हमने इस्तेमाल किए, क्लियर हो गया? यस, ऑलराइट। मजा तो आया होगा वाला क्वेश्चन करके, है कि नहीं? आ, ये मतलब फील हुआ कि हाँ यार ये लग रहा है एडवांस का क्वेश्चन है, काफी कुछ करवा लिया इन्होंने, है ना। स्टार्टिंग में इन्होंने एलिप्स का डिस्कशन करवाया, उसके बाद में इन्होंने यहाँ पर हमसे parabola की भी मेहनत करवाई है और क्वेश्चन में आया, आया है मोर देन वन का। ठीक है, ऑलराइट। और यहाँ पर मल्टीपल बुक्स के क्वेश्चंस यहाँ पे, अ, शिक्षण, शिक्षण मंडल, ओके, ये थोड़ा अजीब सा नाम है, ओके, लेकिन हम यहाँ पे अलग-अलग बुक्स के क्वेश्चंस यहाँ पे ऑलरेडी इंक्लूड कर लेते हैं। आप यहाँ पर जो है अगर आपके इसमें कोई भी बुक है तो उसको प्रैक्टिस की तरह अगर आप इस्तेमाल करना स्टार्ट करोगे तो आपको मिल जाएंगे उसके अंदर कुछ क्वेश्चन जो हमने क्लास में ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। ठीक है, बट आप यहाँ पे ये मत सोचो, कभी भी दिमाग में ये मत रखना कि वो जो आप बुक का नाम ले रहे हो वो कोई बहुत तो डिफिकल्ट बुक है, क्योंकि आपने अगर दिमाग में अगर ये ले लिया ना तो आपसे वो बुक सॉल्व नहीं होगी। जैसे बच्चे यहाँ पे इरोडो को लेके बैठ ही जाते हैं कि इरोडो तो हमारे दिमाग में है कि वो मुश्किल बुक है, ठीक है, आप वो पहले मत सोचो। इरोडो अपने आप में अगर देखा जाए तो होंगे उसके अंदर अच्छे सवाल, लेकिन अगर आप क्लास इलस्ट्रेशन अच्छे तरीके से देख लोगे, अगर आपने फंडेज अगर आप अच्छे तरीके से अप्लाई करना सीख लोगे तो थोड़ी डिफिकल्ट है वो। आपके क्या चलता है दिमाग में कि हम यहाँ पे जल्दी से ना लेक्चर खत्म करके इरोडो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, फिजिक्स में ऐसा चलता है आपका, ठीक है, तो वो थॉट थोड़ा सा गड़बड़ है। आप पहले रुक के जो क्लास में सिखाए जा रहे हैं, जो फंडे आपको अप्लाई करना सिखाए जा रहे हैं, उनको पहले सीखो तो सही, तो आपको कोई बुक ऐसी यहाँ पर ऐसा डिफिकल्ट लगेगी नहीं, है ना। मतलब आपको रिक्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर बुक के क्वेश्चन सॉल्व करो, पहली बात तो वो सॉल्व हो रहे होंगे, है ना, क्योंकि हर एक बुक बेसिकली क्या है, खिचड़ी है अपने आप में, ठीक है। All right, so don't worry. All right, Vikas Gupta और, अ, सिंगेज में से परचेस करना चाहते हो, अ, समझ, फिर उस केस में आप यहाँ पे विकास गुप्ता परचेस कर, विकास गुप्ता की coordinate geometry मैंने देखी नहीं अभी तक क्या, आई हैव सीन, अ, कि उसकी जो है ये तो अच्छी है, अलजेब्रा तो काफ़ी अच्छा है उसका, कैलकुलस के डिफरेंशियल इंटीग्रल दोनों काफ़ी अच्छे हैं, बट I don't remember कि यहाँ पर जो है, अ, कोऑर्डिनेट उसकी बुक आ रही है क्या, ठीक है, I don't think आ रही होगी कोऑर्डिनेट बुक उनकी, अगर उनकी आ रही होगी तो आप यहाँ पे रेपुटेशन को देखते हुए ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ऑलराइट, अ, मैंने डेफिनेटली उनकी, अ, जो है आई, आई, I think Vikas Gupta ही नाम है, थोड़ा सा यहाँ पर जो है सरनेम का कन्फ्यूजन हो जाता है, अ, बट I guess यहाँ पर आप, अ, जो I think T M H की बुक है शायद वो, जो टी एम एच की बुक की बात कर रहे हैं शायद आप, तो टी एम एच वाली जो बुक है आपकी वो अच्छी, उसको भी यहाँ पे आप रेफर तो कर सकते हैं, ठीक है। एंड अदरवाइज आपके जो स्टैंडर्ड बुक्स है अरिहंत सिंगेज, ये तो है ही आपके साथ में, है ना, ये तो आप कर ही सकते हो यहाँ पे परचेस। ऑलराइट, ग्रेट। सो ये वाला सवाल काफी बढ़िया था। हम यहाँ पर अभी अपना जो है टॉपिक और थोड़ा सा इंप्रूव करते हैं और यहाँ पे, अ, ये देखते हैं कि अगर हमारा एलिप्स का सेंटर, अभी तक आप यहाँ पे देखो कितने भी सवाल हमने यहाँ पे सॉल्व किए हैं, उन सभी में हमारा एलिप्स का जो सेंटर था वो एक, अ, ओरिजिन के ऊपर फिक्स था। और तो यहाँ पर हम ये भी देख पा रहे हैं कि आपका जो एलिप्स है, अ, उसके जो मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस है वो भी कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलोंग ही अलाइंड है। और अभी मैं यहाँ पे फिर से जो एक टॉपिक में इंप्रूवमेंट ला रहा हूँ, ellipse को हम यहाँ पे शिफ्ट तो कर रहे हैं लेकिन रोटेट अभी भी नहीं कर रहे हैं, है ना। हम क्या कर रहे हैं, सेंटर को बस जो है ओरिजिन से हटा रहे हैं। सेंटर किसका, ellipse का। वो अगर ओरिजिन पे लाई नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पर जो है क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे। But I guess the changes are very very easy, है ना। ये चेंजेस देखें आपको, है ना, अ, अपना वो, अ, इसके पहले का डिस्कशन याद आ जाएगा। बेसिकली सर्कल में आपको याद है हमने ऐसे ही एक फिगर बनाया था, वो थोड़ा सा बस अच्छा ऐसा सर्कुलर सा फिगर था। हमने बोला था कि आपका सर्कल यहाँ पर है तो इसकी इक्वेशन होती है x square plus y square is equal to r square. Circle आपका यहाँ पे आ जाएगा एक्स वन वाई वन पे, तो इसकी इक्वेशन हो जाएगी एक्स माइनस एक्स वन का whole square plus y minus y one का whole square is equal to r square. Shifting का वही सेम आइडिया आप यहाँ पे, अ, ellipse के लिए भी देख सकते हो, ठीक है। वैसे आपने ये रियलाइज किया होगा, नहीं किया तो यहाँ पर रियलाइज करवा देता हूँ मैं पहले। अगर ellipse की इक्वेशन में आप ए और बी इक्वल कर दो तो सर्कल बन जाएगा, है कि नहीं। ellipse की इक्वेशन में अगर आप ए और बी इक्वल कर दोगे तो वो सर्कल बन जाएगा। लेकिन अगर एक्सेंट्रिसिटी के फॉर्मूले में आप अगर ए और बी इक्वल करते हो तो आपको यहाँ पे एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू मिलती कितनी है, जीरो। मतलब सर्कल की एक्सेंट्रिसिटी जीरो होती है, ये भी आप बोल सकते हो। समझ रहे हो कैसे लिंक कर सकते हैं। यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि यार ए और बी का वैल्यू इक्वल हो गया, मतलब अभी तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि हम इलोंगेटेड एक फिगर की बात कर रहे हैं, ए और बी अगर इक्वल हो जाएगा तो सिमेट्री आ जाएगी, है ना, पूरा का पूरा आपका एक गोल हो जाएगा फिगर, जिसको हम सर्कल ऑलरेडी जानते हैं, नाम जानते हैं उसका, ठीक है। लेकिन एक्सेंट्रिसिटी के फॉर्म में अगर ये काम करते हो तो क्या हो जाएगा, एक्सेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या है, वन माइनस छोटे का स्क्वायर अपॉन बड़े का स्क्वायर। अब यहाँ पे छोटा बड़ा कुछ है ही नहीं, हमने दोनों इक्वल कर दिए तो ये तो वन बनेगा, वन माइनस वन आपका जीरो हो जाएगा, तो मतलब सर्कल की एक्सेंट्रिसिटी क्या होना चाहिए, जीरो होनी चाहिए, ठीक है। वैसे ये कोई बताने वाली बात नहीं है, ये आप मतलब खुद से ही करते करते कभी ना कभी तो रियलाइज कर ही जाते हैं। ऑलराइट, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है बहुत ज्यादा आपको दिक्कत आएगी समझने में कि अगर मेरा सेंटर जो है अगर एक्स वन वाई वन पे आ जाएगा देन इन दैट केस मेरी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होगी वो कैसी दिखाई देगी। तो इसके लिए शिफ्टिंग का फंडा तो हम यहाँ पे ऑब्वियसली अप्लाई कर ही सकते हैं, बट मुझे लगता है कि वो भी करने की जरूरत नहीं, लेकिन तब भी कुछ डिस्कशन करना है इसलिए कर लेते हैं वैसे। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे कि let us consider these as our capital X and capital Y axis. और अगर मैं capital X capital Y axis के टर्म्स में अपने अब फिगर को देख रहा हूं तो इनके लैंग्वेज में कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई के लैंग्वेज में तो अब इसका सेंटर फिर से ओरिजिन पे ही आ गया है ना। इस रेड कोऑर्डिनेट एक्सिस के लिए तो यहां पर ये ओरिजिन ही है, ये क्या है, ओ डैश है हमारा, O dash which is zero comma zero. Originally जो क्वेश्चन फ्रेम्ड है वो तो ओ के लिए फ्रेम्ड है which is zero comma zero over here, ठीक है। तो हम लेकिन कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, पहले हम ना कैपिटल वाले फॉर्मेट में ही अपना आंसर तो लिख लें ellipse की इक्वेशन। तो ellipse की इक्वेशन कैपिटल वाले फॉर्मेट में आपकी कितनी आएगी, x square upon a square plus y square upon b square is equal to one, since it is standard. फिर आपको याद आएगा कि नहीं यहाँ पर जो है थोड़ा सा तो चेंज हुआ है, तो हम यहाँ पर अपने कैपिटल को स्मॉल पे चेंज करने के लिए जो स्टैंडर्ड रिलेशन है उसका इस्तेमाल करेंगे। क्या रिलेशन है कि capital X is equal to small x minus x one and capital Y is equal to small y minus y one, है कि नहीं।
एक्स वन वाई वन पे क्योंकि हमने यहाँ पे अपने ओरिजिन को शिफ्ट करने के बारे में सोचा है, तो नए और पुराने कोऑर्डिनेट एक्सिस के जो रिलेशंस आएंगे वो इस तरह से आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे इनको रिप्लेस कर दो, बस आप ये जो है ये ऊपर डाल दो, आपको यहाँ पे एलिप्स का फाइनल आंसर मिल जाएगा। हमारी जो और अब फाइनल एलिप्स की इक्वेशन दिखाई देनी चाहिए वो कैसी है, एक्स का स्क्वायर मतलब बेसिकली एक्स माइनस एक्स वन का whole square upon a square plus y square, उसकी जगह वाई माइनस वाई वन का whole square upon b square is equal to one. Simple. अगर आपका सेंटर जीरो जीरो पे नहीं है देन आपकी जो इक्वेशन आएगी वो ऐसी नजर आएगी, गिवन दैट आपके एलिप्स के जो मेजर और माइनर एक्सिस हैं, एलिप्स के जो मेजर और माइनर एक्सिस हैं वो अभी भी कोऑर्डिनेट एक्सिस के पैरेलल हैं। इसको टेढ़ा तो अभी हमने किया ही नहीं है, इसको अगर टेढ़ा कर देंगे तो हो जाएगा कचरा। कचरा मतलब जनरल डिग्री टू वाली इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। तो अभी हम यहां पर क्या कर रहे हैं, स्टैंडर्ड इक्वेशंस और उसके जो कंपेरेबल एलिप्स के वैल्यूज हैं उनको ही डिस्कस अभी यहां पे कर रहे हैं, ठीक है। सो कंपेरेबल कब बनता है, जब आप यहां पे मात्र शिफ्टिंग करवाते हो तो वो कंपेरेबल बनता है, ठीक है। समझ गए सर बच्चे? तो क्वेश्चन करें फिर। इस तरह का इक्वेशन कभी आपको दिखाई देगा तो समझ जाना कि यहां पर एक्स वन वाई वन सीधे सीधे आपकी क्या है, सेंटर के वैल्यूज हैं। ऑलराइट, बाकी सारे ए बी का यहाँ पे जो फंडा है वो बिल्कुल सेम तरीके से चलता है। एक चीज और यहाँ पे आप सोच सकते हो कि यार अगर मैंने, है ना, ये एलिप्स पहले यहाँ था, ये एलिप्स पहले यहाँ था, ठीक है, और इसको उठा के मैंने धक्का देके यहाँ ले गया, तो क्या इसके फोकस यहीं रह जाएंगे क्या? नहीं ना, फोकस भी साथ में जाएंगे ना उसके। ये जो एलिप्स है पहले यहाँ था, मैंने धक्का देके एलिप्स को उधर भेज दिया, तो फोकस भी यहीं आएंगे ना, उसके साथ में आएंगे, उसका सेंटर भी उठ के यहाँ पर आएगा, और ऐसे ही इसके डायरेक्ट्रिक्स भी उठ के साथ में आएंगे। मतलब वो जो पूरा सिस्टम है आपका एक साथ उठ के ट्रैवल करेगा। अगर आपने एलिप्स को धक्का देने के बारे में सोचा है तो सेंटर भी धक्का, धक्का, धक्का जा रहा है, है ना। आपके यहाँ पर जो है, अ, डायरेक्ट्रिक्स भी एक साथ शिफ्ट हो रही है और आपके फोकस भी एक साथ शिफ्ट हो रहे हैं, आपके वर्टाइसेस भी शिफ्ट हो रहे हैं, सारी चीजें आपकी शिफ्ट हो जाती है। क्योंकि सारा सिस्टम आपका शिफ्ट हो जाता है तो यहाँ पर जो वर्टाइसेस के कोऑर्डिनेट्स हैं चेंज हो जाएंगे, आपकी जो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन है चेंज हो जाएगी। लेकिन क्या चेंज नहीं होगा, क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम एक साथ जा रहा है, इसीलिए सेंटर और डायरेक्ट्रिक्स के बीच का डिस्टेंस अभी भी वही रहना चाहिए जो पहले था। तो सेंटर और डायरेक्ट्रिक्स के बीच में डिस्टेंस होता कितना है, ए बाई ई के बराबर। सेंटर और डायरेक्ट्रिक्स के बीच का डिस्टेंस कितना होता है, ओरिजिन और डायरेक्ट्रिक्स के बीच का डिस्टेंस कितना होता है, ए बाई ई के बराबर। वो चेंज नहीं होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि सेंटर और फोकस के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, तो अभी भी वो ए ई के ही बराबर होगा, वो भी चेंज नहीं होगा। अगर मैं डिस्टेंस बिटवीन फोकस पूछूं तो वो अभी भी टू ए ई के ही बराबर होगा।
सेंटर शिफ्ट कर देने से हमारे जो ये डिस्टेंसेस वाला डिस्कशन है वो चेंज नहीं होता है। कोऑर्डिनेट्स लेकिन चेंज हो जाएंगे, इक्वेशंस चेंज हो जाएंगी, लेकिन डिस्टेंसेस चेंज नहीं होंगे। Now this is a very helpful information to solve questions, ठीक है। तो दिमाग में रखना इस बात को। On shifting the ellipse, coordinates and equations change but distances do not change. Alright, uh, let us try to solve one basic question first. उसके बाद में जो है ये नोट जो हमने डिस्कस किया है उसके ऊपर भी एक क्वेश्चन करेंगे। देख लें एक बार सारे बच्चे इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, ठीक है। ऑलराइट, uh, अब आप यहाँ पे अनलॉक जी नाम से एक बच्चा है वो पीएनसी तक पहुंच गया है। <laughs> अच्छा, अगर आप यहाँ तक पहुंच गए तो अच्छी बात है, बढ़िया बात है। ऑलराइट, चलो करते रहो, लेकिन मेहनत करते रहो, है ना। पीएनसी क्योंकि हमने काफी पहले कंप्लीट कर दिया था, तो अभी आपके कुछ और टॉपिक्स यहाँ पे अभी बचे हुए हैं। I hope लेकिन आपने यहाँ पे स्ट्रेट लाइंस और सर्कल्स कर लिया होगा, क्योंकि उसके बाद में फिर parabola आपको करते आएगा, उसके बाद में फिर आपको यहाँ पर अभी जो है ellipse का जो डिस्कशन चल रहा है वो देख के कुछ समझ में आएगा, है ना। Don't watch ellipse का डिस्कशन, uh, डायरेक्टली, आपको यहाँ पर पहले स्ट्रेट लाइन पूरा चैप्टर करना पड़ेगा, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन करना पड़ेगा, सर्कल्स करना पड़ेगा, parabola करना पड़ेगा, फिर ये चैप्टर आपको करना है, ठीक है। लेकिन अगर आप ये फ्लो फॉलो करोगे तो आपको ये वाकई बहुत आसान लग रही होंगी चीजें, जिन्होंने फॉलो कर लिया उनको वाकई बहुत आसान ये फील हो रहा होगा, I, I can tell that, है ना, कोई दिक्कत ही नहीं इसके अंदर। Find the equation of the directrix coordinate of the foci, foci of an ellipse which is given to us. Focus और डायरेक्ट्रिक्स हम यहाँ पे निकाल के बतानी है, और यहाँ पर ये बहुत ही ऑब्वियस है कि हमारे पास में जो गिवन ellipse है वो कंपेरेबल ellipse है, एकदम स्टैंडर्ड तो नहीं है लेकिन हाँ स्टैंडर्ड से कंपेरेबल है। तो हमने यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन ऑलरेडी parabola में सॉल्व किए हुए हैं। अगेन, अ, जो आइडियाज हैं वो चेंज नहीं हो रहे ना, इसलिए यहाँ पर हमें थोड़ा ईजी फील हो रहा है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, ये जो ब्रैकेट है एक्स माइनस थ्री, इसके प्लेस में आप ना अभी कैपिटल एक्स इमेजिन करो, तो ये कैपिटल एक्स का स्क्वायर अपॉन ट्वेंटी फाइव हो गया, और ये जो आपके इसमें वाई माइनस टू, इसके प्लेस में आप थोड़ी देर के लिए ना कैपिटल वाई इमेजिन करो, तो ये ऐसा हो गया। तो मैंने अपना कोऑर्डिनेट एक्सेस ही चेंज कर लिया। अभी मैं यहाँ पे कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई में यहाँ पर अपने आंसर्स निकालूंगा। मुझे क्या निकालना है, मुझे यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स का वैल्यू निकालना है। सो डायरेक्ट्रिक्स निकालने के लिए मुझे पता है कि यार, अ, डायरेक्ट्रिक्स निकालना हो चाहे फोकस निकालना हो, एक्सेंट्रिसिटी का वैल्यू तो मुझे निकालना पड़ेगा। तो एक्सेंट्रिसिटी का वैल्यू क्या होता है, एक्सेंट्रिसिटी का वैल्यू आप यहाँ पे सोचो कि आपने अगर ellipse को धक्का दे दिया, तो ellipse को अगर आपने धक्का दे दिया कहीं और आपने उसको भेज दिया है, सेंटर आपने उसका कर दिया है थ्री कॉमा टू पे, तो क्या यहाँ पर उसके मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस का लेंथ आपने चेंज किया है, आपने क्या ज्यादा स्ट्रेच कर दिया है, आपने क्या ज्यादा कंप्रेस कर दिया है, कुछ भी नहीं किया। आपने मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस के लेंथ को चेंज नहीं किया है और एक्सेंट्रिसिटी के अंदर उनकी ही इंपॉर्टेंस होती है। तो आपने यहाँ पर ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के वैल्यूज डायरेक्टली जो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं वही इस्तेमाल कर लेना है। सेंटर शिफ्ट हो गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता एक्सेंट्रिसिटी के फॉर्मूले के ऊपर। यहाँ पर आपको छोटे का स्क्वायर मतलब ये और बड़े का स्क्वायर मतलब ये इस्तेमाल करना है। यहाँ से आपको उसमें वैल्यू निकल कर आती है थ्री बाई फाइव के बराबर। और अगर आप यहाँ पे आप डिस्कस करना चाहते हैं डायरेक्ट्रिक्स के लिए तो आप यहाँ पर क्या बोलोगे, हमें पता है कि डायरेक्ट्रिक्स का जो फॉर्मूला होता है वो x is equal to a upon e होता है। क्या होता है? डायरेक्ट्रिक्स का formula x is equal to a upon e, लेकिन प्लस माइनस भी होता है। हम एक साथ कर लेंगे सॉल्व तो हमें दो दो बार लिखना नहीं पड़ेगा, तो दोनों यहाँ पर आंसर्स हमारे एक साथ कैलकुलेट होते जाएँगे। डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है x is equal to plus a by e या फिर माइनस ए बाई ई। और x का वैल्यू क्या है यहाँ पे, अब वो सारी चीजें हम रिप्लेस करेंगे जो जो हमें यहाँ पे रिप्लेस करने का मन कर रहा है। X क्या है बेसिकली, वो तो x माइनस थ्री के बराबर है ना, तो रिप्लेस करो, क्योंकि अब मैं यहाँ पे एक्सेंट्रिसिटी जैसी चीज डिस्कस नहीं कर रहा जो शिफ्टिंग के बाद में चेंज नहीं होती। मैं यहाँ पे अब डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन चेंज चेक कर रहा हूँ, और डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या है, है ना, हमने यहाँ पर बोला है कि कोऑर्डिनेट्स और इक्वेशंस तो चेंज होती हैं। यहाँ पर आपको कैपिटल में आंसर निकाल के काम नहीं चलेगा, आपको स्मॉल वाला ही आंसर अलग से कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। सो एक्स की जगह हमने यहाँ पे एक्स माइनस थ्री रिप्लेस किया है एंड प्लस माइनस ए, ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू आपको यहाँ पे देखो ध्यान से पाँच के बराबर है, और आपका ई का वैल्यू कितना है, थ्री बाई फाइव के बराबर है। तो बस अभी आपको यहाँ पे इसको बस रिपोर्ट करना है। तो ये अगर उस साइड जाएगा तो थ्री हो जाएगा, प्लस माइनस आपके साथ यहाँ पे पच्चीस अपॉन थ्री बन रहा है। आप यहाँ पे दो अलग अलग इक्वेशंस निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप प्लस के साथ में सॉल्व करते हो तो क्या आएगा, माइनस के साथ में सॉल्व क्या करते हो तो क्या आएगा, एक बार चेक कर लें। प्लस के साथ में अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको यहाँ पर मिलता है x is equal to nine and twenty five मिलकर कितना हो जाएंगे, thirty four. X is equal to thirty four upon three एक आंसर आ रहा है। और अगर आप माइनस के साथ में सॉल्व करते हो तो x is equal to minus के साथ में सॉल्व करोगे तो नाइन माइनस ट्वेंटी फाइव मतलब माइनस सिक्सटीन अपॉन थ्री आपको यहाँ पे एक आंसर बनेगा। So these are the two equations of directrix जो इस parabola की, सॉरी इस एलिप्स की है। समझ गए सारे बच्चे? और एक करते हैं यहाँ पे, है ना, नेक्स्ट हमें यहाँ पे डिस्कस करना था कि इसका फोकस का लोकेशन क्या होगा। अगर आपको इसकी फोकस की लोकेशन पर डिस्कशन करना है तो फोकस हमें पता है कि यहाँ पे x की वैल्यू जो है वो a के बराबर निकल कर आती है और y की वैल्यू आपकी जीरो के बराबर, a कॉमा जीरो। लेकिन हाँ यहाँ पे दो है ना, तो plus minus a comma zero. बस जैसे आपने पिछले वाले इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट किए थे, यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करो, आपके आंसर आ जाएंगे। यस, क्या हो गया आदित्य, ये क्या डाउट आ गया आपको? Intersection between circle and curve, how to solve. Aditya solve क्या करना है उसके अंदर? सर्कल और कर्व को आपको सॉल्व करना है तो किसी एक वाई की वैल्यू उठा के आपको डालनी पड़ेगी। अब वो इक्वेशन डिफिकल्ट बन रही है, उससे कुछ नहीं कर सकते, है ना। अगर आप यहाँ पे सर्कल और एलिप्स को सॉल्व करोगे तब भी आपको यहाँ पे आसानी से रिप्लेस करते आ जाएगा। सर्कल और parabola को भी सॉल्व करोगे तो भी आपकी यहाँ पे फोर्थ डिग्री की इक्वेशन तो देखो बनेगी, फोर्थ डिग्री की इक्वेशन बनेगी। इसकी गारंटी क्यों दे सकता हूँ मैं? क्योंकि आपके पास में चार इंटरसेक्शन पॉइंट्स पॉसिबल है, ठीक है। तो उसको कुछ कर नहीं सकता यार, आपको सॉल्व करने वाला अगर क्वेश्चन पूछ रहा है कोई तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे सर्कल और parabola को सॉल्व करोगे ना तो चार पॉसिबिलिटीज है ना इंटरसेक्शन की, तो आपकी फोर्थ डिग्री की इक्वेशन पक्के से बनेगी। लेकिन हो भी सकता है कि आपका जो क्वेश्चन है उसके अंदर इंटरसेक्शन पॉइंट एक्चुअली चार नहीं आ रहे होंगे, लेकिन तब भी इक्वेशन फोर्थ डिग्री की ही बनेगी।
लेकिन फिर आप यहाँ पे रियलाइज करोगे कि इसके दो तो रियल रूट्स हैं और दो इमेजिनरी रूट्स हैं, जबकि इस वाले फिगर में चारों के चारों रियल रूट्स हैं, ठीक है। सो यहाँ पे सॉल्व करने में दिक्कत आ रही होगी, मानता हूँ मैं, बट कॉन्सेप्चुअली वो कोई अलग नहीं है, है ना। कर्व्स को जैसे सॉल्व करते हैं वैसे ही सर्कल के साथ में भी सॉल्व करना होगा। एक्स की वैल्यू कितनी इस्तेमाल करना है, एक्स की वैल्यू यहाँ पर आपको एक्स माइनस थ्री के बराबर इस्तेमाल करना है, प्लस माइनस ए, ए का वैल्यू कितना इस्तेमाल करना है पाँच के बराबर, और ई का वैल्यू कितना इस्तेमाल करना है थ्री बाय फाइव के बराबर। तो ये तो हो जाएगा आपका कैंसिल, ठीक है। आ, मतलब आपको यहाँ पे, अच्छा y की वैल्यू क्या इस्तेमाल करना है वो भी लिख लेते हैं, y basically y minus two और इक्वल टू क्या करना है जीरो, तो यहाँ पे कोई, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, थ्री अगर आप राइट हैंड साइड में भेजते हो तो आपको यहाँ पर क्या मिलता है, स्मॉल एक्स की value is equal to three plus minus three, y की वैल्यू तो यहाँ पर आपकी दो निकल गई है, है ना। तो आपके दो कॉम्बिनेशन यहाँ पर जो बनेंगे, प्लस के लिए क्या बनेगा, प्लस के लिए आपका यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनेगा एक्स की वैल्यू जीरो और वाई की वैल्यू टू, और माइनस के लिए आपका कॉम्बिनेशन क्या बनेगा, सॉरी प्लस के लिए कॉम्बिनेशन बनेगा सिक्स और माइनस के लिए कॉम्बिनेशन क्या बनेगा, माइनस के लिए कॉम्बिनेशन बनेगा जीरो और वाई की वैल्यू टू। तो आपके यहाँ पर फोकस के आंसर्स आ गए। एक फोकस आपका है यहाँ पे, इसका मतलब सिक्स कॉमा टू पे, और दूसरा फोकस है आपके यहाँ पे S two which is at zero comma two. आपके जो दोनों फोकस है उसका मिड पॉइंट फॉर श्योर क्या निकल कर आना चाहिए, सेंटर निकल कर आना चाहिए, ठीक है। तो मिड पॉइंट अगर आप निकालते हो तो कितना हो जाएगा, this plus that upon two मतलब three and this plus that upon two मतलब टू। तो थ्री कॉमा टू क्या इसका सेंटर है, थ्री कॉमा टू इसका सेंटर है। सेंटर निकालने के लिए क्या करना है, ब्रैकेट के अंदर वाली वैल्यूज को इक्वल टू जीरो करना है, क्योंकि सेंटर कहां पे होता है, capital X equal to zero and capital Y is equal to zero. पूछा नहीं, ऐसे डिस्कस कर लिए, ठीक है। तो ये वाला आइडिया क्लियर हो गया। इस तरह के सवाल हमने parabola में भी किए थे, यहां पर भी किए हैं और आगे चल के हाइपरबोला में भी करेंगे, ठीक है। जहां पर आपको एक कंपेरेबल, अ, फिगर दिया हुआ होता है और आपको अपने स्टैंडर्ड वैल्यूज का इस्तेमाल करना है कुछ इस तरीके से, अ, जहां पे हम पहले कैपिटल में फॉर्मूला जनरेट कर लेते हैं और फिर स्मॉल में उसको कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। Alright, so let us try to attempt something like this. क्या ये सॉल्व किया जा सकता है, जहां पर आपको अब एक इक्वेशन निकाल के बतानी है खुद से। The equation of the ellipse centred at one comma two. अगर आपका एलिप्स का सेंटर वन कॉमा टू पे है तो हमें यहाँ पर पता है कि, अ, जो आपका स्टैंडर्ड इक्वेशन है उसके अंदर एक मेजर चेंज जो आपको करना पड़ेगा वो क्या है कि x माइनस वन का whole square and y minus two का होल स्क्वायर आपको लिखना पड़ेगा instead of directly x square and y square. तो ये तो हमें पता चल ही चुका है, इसके अंदर तो कोई यहाँ पे डाउट ही नहीं है कि आपका स्टैंडर्ड एलिप्स इस तरीके से कंपेरेबल फॉर्मेट में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो मैं इतना तो मेरे ख्याल से कर ही लेता हूं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि क्योंकि इसने बोल दिया है कि इसका सेंटर वन कॉमा टू पे है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि मेरा जो आंसर आएगा एलिप्स की इक्वेशन जो मुझे यहाँ पे निकालनी है, it has to be x minus one का whole square upon a square plus y minus two का whole square upon b square is equal to one. It doesn't matter कि यहाँ पर ए और बी के वैल्यूज अल्टीमेटली क्या निकल कर आते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट तो मुझे ये ले ही लेना चाहिए कि x minus one and y minus two यहाँ पे अपीयर करेगा। अच्छी बात यह है कि सारे के सारे ऑप्शंस में भी वही दिखाई दे रहा है, तो स्टार्टिंग पॉइंट तो हमारा सेम है, लेकिन ये स्टार्टिंग पॉइंट को सिलेक्ट करके ऐसा हमें डायरेक्टली कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि कोई ऑप्शन यहाँ पे एलिमिनेट हम नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। यहां तक बात समझ में आई।
कोई भी ऑप्शन आपके यहाँ पे एलिमिनेट नहीं हो रहा है। ऑलराइट, लेकिन अब यहाँ पे डेटा मेरे पास में और दो गिवन हैं। क्या क्या डेटा पॉइंट्स गिवन है? Having the point six comma two as its focus. तो हम यहाँ पे अब रिवर्स में अपना कैलकुलेशन करने की कोशिश करेंगे कि अगर मेरा फोकस इसका सिक्स कॉमा टू पे है तो यहाँ पर ए और बी के लिए क्या रिलेशन जनरेट होता है, and it passes through four comma six. अब ये तो काफी अच्छा डेटा है, फोर कॉमा सिक्स से ये पास होता है, तो फोर कॉमा सिक्स इसके अंदर डालना काफी आसान है। Let us leave aside focus वाला इंफॉर्मेशन, है ना, वहां से भी कुछ ना कुछ इक्वेशन हमारी बनेगी फॉर श्योर ए और बी में, लेकिन पहले ये वाला डेटा इस्तेमाल करने में ज्यादा इंटरेस्ट लग रहा है मुझे, है ना, कि फोर कॉमा सिक्स इसको सेटिस्फाई कर रहा है। ये जो आपका एलिप्स है, रिक्वायर्ड एलिप्स है, फोर कॉमा सिक्स से पास होता है। तो अगर मैं फोर और सिक्स इसके अंदर डालूंगा तो मेरे पास आएगा क्या, फोर डालूंगा तो यहाँ पर बनेगा नाइन अपॉन ए स्क्वायर, और अगर मैं यहाँ पे सिक्स डालूंगा तो कितना हो जाएगा, sixteen upon B square is equal to one. So I have one relation between A and B. आपको याद आ रहा होगा कि इस तरह के क्वेश्चन हमने पहले भी किए हैं, ए और बी के वैल्यूज जहां पर हम निकालने का टारगेट रख के चलते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देखो ना कि मेरे पास में एलिप्स की इक्वेशन तो ऑलरेडी है, बस ए और बी पता नहीं है, उसके लिए मुझे यहाँ पे मेहनत करनी है। So let this be our equation one. And now if I, uh, try to understand कि यहाँ पर जो है फोकस मेरा सिक्स कॉमा टू पे है, सिक्स कॉमा टू पे मेरा यहाँ पे फोकस है, थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाते हैं, सिक्स कॉमा टू पे आपका फोकस है और यहाँ पे सेंटर भी आपको पता है। अच्छा, सेंटर कहां पर है इसका? ये एक ऐसा एलिप्स है जिसका सेंटर है आपका वन कॉमा टू के ऊपर। This is not origin, this is centre of the ellipse. और आपको यहां पर दिया है कि आपका जो फोकस है वो सिक्स कॉमा टू पे है। So one thing is for sure कि अगर आप सेंटर और फोकस को ज्वाइन करते हो तो आपको यहां पर मेजर एक्सिस मिलता है। सेंटर और फोकस को ज्वाइन करते हो तो आपको मेजर एक्सिस मिलता है। और यहां पर आप देख सकते हो कि दोनों के वाई के वैल्यूज दो के बराबर है। मतलब आपको यहां पर ये जो लाइन मिला है ये एक पक्के से हॉरिजॉन्टल लाइन है, और इसलिए मतलब हमारा यहां पर जो एलिप्स है वो एक हॉरिजॉन्टल एलिप्स है, इसकी गारंटी होगी। हमारे पास जो यहाँ पे एलिप्स अभी डिस्कशन में है वो एक हॉरिजॉन्टल एलिप्स है। ये भी इंफॉर्मेशन एक्चुअली आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके कुछ ऑप्शंस तो एलिमिनेट देखो कर ही सकते हो। अगर आपका यहाँ पे एलिप्स एक हॉरिजॉन्टल एलिप्स है, क्योंकि आपके यहाँ पे फोकस और सेंटर को जोड़कर आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन मिल रही है, तो ये हॉरिजॉन्टल एलिप्स होना चाहिए। तो आपके पास में यहाँ पर जो, अ, अल्टीमेटली ए और बी के वैल्यूज निकल कर आएंगे उसमें से ए वाला वैल्यू बड़ा होना चाहिए और बी वाला वैल्यू छोटा होना चाहिए। ए वाला वैल्यू बड़ा होना चाहिए, बी वाला वैल्यू छोटा होना चाहिए। तो ये तो बिल्कुल ही गलत है ना, ये गलत है कि सही है? यहाँ पे सेवन भी है, इसको नीचे लाके चेक करना पड़ेगा आपको, है ना, एक बार चेक कर लो। और यहाँ पर ये थ्री है, इसको भी नीचे लाके चेक करना पड़ेगा कि यहाँ पर कौन बड़ा है कौन छोटा है। ओहो, फायदा नहीं हुआ।
मुझे लग रहा था फायदा हो जाएगा, थोड़ा तो फायदा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे फायदा नहीं हुआ। हमें यहाँ पर बेसिकली सारे ही ऑप्शंस में आई गेस, अ, ये फील हो रहा है कि आपका बी का वैल्यू छोटा है और ए का वैल्यू बड़ा है। चलो कोई बात नहीं, हमें लेकिन जो है दिमाग में एक फिगर बन गया। अ, इस फिगर के, अ, साथ में हम यहाँ पर अब क्या सोच सकते हैं कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है। What is the distance between, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि डिस्टेंसेस चेंज नहीं होंगे, डिस्टेंसेस आपके चेंज नहीं होंगे। Distance between, distance between centre and focus, centre and focus है ना, जो यहाँ पे रिप्रेजेंटेड किससे है, सी एस से रिप्रेजेंटेड है, वो कितना होगा आपका जो ओरिजिनल फिगर के अंदर आप यहाँ पे, अ, सोच पा रहे हो ना आंसर वही होगा। वो किसके बराबर होता है, ए के बराबर होता है। वो किसके बराबर होता है, ए के बराबर होता है, है ना, क्योंकि आपका यूजुअली सेंटर ओरिजिन पे होता है और फोकस आपका ए कॉमा जीरो पे होता है। तो डिस्टेंस अभी भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर मैं यहाँ पे सी एस का डिस्टेंस अपने फिगर को देख के निकालूंगा तो इसका डिस्टेंस कितना निकल रहा है, one comma two and six comma two के बीच में डिस्टेंस कितना है, पांच यूनिट के बराबर डिस्टेंस है। कितना डिस्टेंस है, पांच यूनिट के बराबर डिस्टेंस है। तो यहां पर आप पांच इस्तेमाल करोगे और यहां पर आपको ए का वैल्यू पता चले। अब क्या करें, हमारे पास एक हिडन रिलेशन हमेशा ही होता है, इस बात को भूलना मत। अगर मैं यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल एलिप्स का डिस्कशन कर रहा हूं, then I already have one additional equation with me which relates A, B and E, which is B square is equal to A square into 1 minus E square. अगर मैं यहाँ ब्रैकेट ओपन करता हूं तो ये भी एक काफी अच्छा अरेंजमेंट होता है ए स्क्वायर ई स्क्वायर, क्योंकि कई बार आपको फोकस की वैल्यू यूज करनी जरूरत पड़ती है, फोकस की वैल्यू से आपको ए इंटू ई दिख रहा होता है, तो ये भी आप ब्रैकेट ओपन करके भी यूज करना थोड़ा सा यहाँ पे है ना अपने दिमाग में रख सकते हैं कि ऐसे भी कैलकुलेशन आसान होती है। तो क्या करेंगे यहाँ पे, B square is equal to A square minus A का स्क्वायर, ए का स्क्वायर मतलब कितना हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस। तो यहां से आपके इसमें और एक इक्वेशन आ गई कि A square minus B square should be equal to twenty five. A square minus B square equal to twenty five, this becomes our second equation from the second information that we used. Distance between center and focus is equal to 5. तो a square minus b square की वैल्यू आपकी 25 है और इस इक्वेशन में भी आपका यहाँ पे इंफॉर्मेशन सेटिस्फाई करना चाहिए। तो या तो आप यहाँ पे इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 बिल्कुल ईमानदारी से सॉल्व करो, या फिर अब इस पॉइंट पे आके आप अपने ऑप्शंस चेक करना स्टार्ट कर सकते हैं। इस पॉइंट पे आके आप ऑप्शंस चेक करोगे तो आपको यहाँ पर अपना, अ, करेक्ट आंसर मिल सकता है। ठीक है, जस्ट ट्राई इट आउट। हो सकता है कि यहाँ पर आपको जो है, अ, कुछ ऑप्शन एलिमिनेशंस करते आ जाए, लेकिन ऑल इन ऑल यहाँ पर जो फाइनल अप्रोच है वो क्या होना चाहिए, सॉल्व इक्वेशन 1 एंड 2।
Solve equation 1 and equation 2। तो इक्वेशन 1 के अंदर ऐसा करते हैं ना कि बी स्क्वायर, अ, रिप्लेस कर देते हैं, ए स्क्वायर माइनस 25 करके बी स्क्वायर रिप्लेस कर देता हूं मैं इसके अंदर। So my original equation is this, 9 upon A square plus है ना 16 upon B square. B square की जगह यहां से क्या डाल सकता हूं मैं, A square minus 25, A square minus 25। तो this becomes a single variable single equation, मतलब ये सॉल्व पक्के से हमारी हो जाएगी। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सॉल्व करो, आंसर निकालने की कोशिश करो। क्रॉस मल्टीप्लाई करते तो आपके इसमें कितना आता है, nine A square minus twenty five into nine कितना हो जाएगा, टू ट्वेंटी फाइव एंड प्लस हो जाएगा सिक्सटीन ए स्क्वायर एंड इस तरफ आएगा आपका यहाँ पे क्या, इन दोनों का प्रोडक्ट आएगा, मतलब ये ए की पावर 4, एलसीएम जो आप लोगे ना वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ए की पावर 4, ए की पावर 4 माइनस ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर। तो सारी चीजें एक तरफ ले जाते हैं, सारी चीजें राइट हैंड साइड में भेजते हैं, तो हमारे पास में यहाँ पर आएगा क्या, ए की पावर 4 और ए स्क्वायर के साथ में आपको क्या क्या इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिल रही है, है ना। ये ऑलरेडी मिलके कितने हो जाएंगे, 25 ए स्क्वायर, यहाँ पे भी 25 हैं, दोनों मिलके कितने हो जाएंगे, 50 हो जाएंगे, माइनस फिफ्टी ए स्क्वायर। और ये जो आपका कांस्टेंट है, अगर मैं इसको राइट हैंड साइड में भेजता हूँ तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, इज इक्वल टू 0। ये जो, अ, 225 है, this is what, this is basically 25 into nine. 25 into nine को हम यहाँ पे ब्रेक कर सकते हैं बेसिकली, अ, 45 इंटू 5 के साथ, और 45 इंटू 5 जो है वो यहाँ पर आपको 50 के साथ में भी काम दे रहा है। सो बेसिकली ए की power 4, splitting the middle term यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ बेसिकली, है ना। सो यहाँ पर कितना हो जाएगा ये 45 a square minus five A square and plus two twenty five is equal to 0। तो ये फैक्टराइज किस तरह से हो रहा है, ये basically A square minus forty five A square minus five के साथ में फैक्टराइज हो रहा है। तो हमें यहाँ पे कौन सा वाला आंसर एक्सेप्ट करना चाहिए, हमें यहाँ पे A square is equal to 45 accept करना चाहिए या ए square is equal to 5 accept करना चाहिए। आई थिंक 45 एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पे बी स्क्वायर का भी तो यहाँ पे ध्यान रखना है। B square is equal to basically A square minus 45, तो ए स्क्वायर 25 से छोटा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसको तो आप कर दो इग्नोर और इसको आप कर दो एक्सेप्ट, ठीक है। तो ए स्क्वायर का वैल्यू अगर आपके उसमें यहाँ पे 45 आया है तो बी स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा, 20। तो मतलब एक्स वाला जो टर्म है उसके नीचे 45 दिखाई देना चाहिए और वाई स्क्वायर वाला जो टर्म है उसके नीचे आपको 20 दिखाई देना चाहिए। दिस इज अवर टारगेट, ठीक है। तो ये कहीं आपको दिखाई दे रहा हो तो एक बार चेक कर लो, ठीक है। एक्स वाला जो टर्म है उसके नीचे आपको 45 दिखाई देना चाहिए, वाई वाला जो आपका टर्म है उसके नीचे आपको 20 दिखाई देना चाहिए और यहाँ पे सेंटर आपका ऑलरेडी आ चुका है। So B becomes our correct answer. दिखा सारे बच्चों को B as the correct answer. Yes, A square is equal to 45, बहुत बढ़िया बात है।
कॉम्बैट का टेस्ट कहाँ पर देना है? कॉम्बैट का टेस्ट आपको यहाँ पर अपने Unacademy App के ऊपर देना है। आपके जो टेस्ट हो रहे हैं उसकी लोकेशन तो यहाँ पे डाउटफुल होना ही नहीं चाहिए आपको। कॉम्बैट हो चाहे यूसीएल हो, चाहे आपकी Junoon-e-JEE की टेस्ट सीरीज हो या किसी और टेस्ट सीरीज की आप बात करो, क्योंकि वहाँ पे आपका जो पूरा सिस्टम है ना वो इस तरीके से बनाया गया है कि आपके जो परफॉर्मेंस है उसको रिकॉर्ड करके एनालिसिस आपको दिया जाता है, ठीक है, कि आपने कितने देर में अपना पेपर सॉल्व किया, कितने क्वेश्चंस आपने करेक्ट किए हैं, कितने गलत किए हैं, है ना, जो गलत किए हैं उनके सॉल्यूशन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होती है ना, तो उसके लिए एक सिस्टम बना हुआ होना चाहिए, एक ऐप ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर वो सब इंटीग्रेटेड है। तो Unacademy App के ऊपर ये सारी फैसिलिटीज हैं, तो आप जो भी टेस्ट देने के बारे में सोच रहे हैं it will happen on Unacademy app for sure, ठीक है, उसके अंदर कोई डाउट ही नहीं है। Okay, before CBSE please guide if you possible make a video. अच्छा, कश्मीर विंटर जोन। अच्छा, पहली बात तो ये मुझे, मुझे ना थोड़ी और इन्फॉर्मेशन इसके बारे में लेनी पड़ेगी कि आपका वहाँ पे कैसे वर्कआउट करता है, then I guess I will be able to basically, uh, create a video out of it and, uh, help you out with the guidance, ठीक है। पढ़ता हूँ मैं उसके बारे में थोड़ा सा, फिर आपको गाइड करूँगा, ठीक है। हम, हम यहाँ पर जो है इसका मतलब पूरी दूसरी दुनिया में रह रहे हैं, है ना। कश्मीर थोड़ा सा इसका मतलब थोड़ा अलग ही वर्क, वर्किंग में रहता है। ये मुझे बेसिकली यहाँ पे आपका कमेंट पढ़ के समझ में आ रहा है, because, uh, winter और समर जैसा यहाँ पर जो है मैंने डिस्कशन कभी किया नहीं, but thank you very much for bringing this to my notice. मैं यहाँ पे अपना ज्ञान थोड़ा सा और बढ़ाऊंगा और ज्ञान बढ़ाने के बाद में फिर आपको थोड़ा सा गाइड करूँगा, ठीक है। ऑलराइट, सो सॉरी अभी मुझे जो है अभी एकदम से इन्फॉर्मेशन आपको देते नहीं आएगी, ठीक है। ऑलराइट, तो, uh, sir do we not use parametric coordinates in ellipse as in parabola? बिल्कुल करते हैं, आज नहीं करेंगे लेकिन कल करेंगे, ठीक है। कल कब करेंगे? सुबह 11 बजे, ठीक है। तो मैंने अपना जो लेक्चर नंबर 3 है बच्चों वो रखा है यहाँ पे टाइम स्लॉट से हटके थोड़ा सा, मेक श्योर कि आप जो है उसको मिस आउट बिल्कुल भी ना करें। रेगुलर क्लासेस हमारी रात को ही हो रही है, वैसे तो ये भी चेंज करा देना चाहिए था अभी तक। अ, हम यहाँ पे 9:30 कर चुके हैं इसको बहुत पहले। सो हम यहाँ पे रेगुलर क्लासेस जो हमारी मैथमेटिक्स की ले रहे हैं वो रात को 9:30 पे ले रहे हैं। अ, लेकिन, अ, कल क्योंकि मेरे पास में थोड़ा सा समय है, अ, earlier I wanted to take Junoon-e-JEE session of complex numbers on Friday, अ, लेकिन क्योंकि कल ही आपका Junoon-e-JEE का टेस्ट सीरीज भी है, फिर से कहाँ पर है? Unacademy App के ऊपर। कितने बजे है? 2:30 पे, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ाऊंगा तो उन बच्चों को मिस आउट हो जाएगा जो एक्चुअली जिनके लिए ये कोर्स रन किया जा रहा है, है ना। तो इसलिए मैं कल, अ, अवेलेबल हूँ in the morning to take classes, इसलिए मैंने यहाँ पर सुबह 11 बजे, अ, jee live daily का सेशन रखा है। वैसे वो यहाँ पर जो है, अ, अभी दिवाली में मैंने कुछ छुट्टियां ले ली थी, तो यहाँ पर I wanted to cover those lectures as well, ताकि हमारा सिलेबस जो है जब एक्सपेक्टेड था तभी खत्म हो जाए। So tomorrow will be that day where I will be taking one extra lecture. I might be taking one extra lecture on Saturday as well, not sure right now but I might be taking, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मैं दे दूंगा, ठीक है। ऑलराइट, ग्रेट, चलो। So I guess that is it. आज का सेशन यहाँ पर एंड करते हैं। आपको यहाँ पे live daily dot M S slash J के ऊपर सारे लेक्चर्स मिलेंगे। जैसे कि एक बच्चा यहाँ पर बोला था कि वो अभी कॉम्प्लेक्स नंबर तक पहुंचा है, सॉरी, uh, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन तक पहुंचा है। हाँ, तो उसके बाद में आपको यहाँ पर बेसिकली इसी के नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आपको बेसिकली, uh, मैथ्स क्लास इलेवंथ में जाके जो यहाँ पे फ्लो नजर आ रहा है उसी को फॉलो कर लो, मैंने क्योंकि उसी ऑर्डर में पढ़ा है, ठीक है। ये आपको अच्छा लगता है, अगर आइडिया तो इसको फॉलो करो, क्योंकि मैं जब यहाँ पर पढ़ा रहा होता हूँ ना तो मैं मान के चलता हूँ कि इसके पहले जो मैंने पढ़ाया है, पिछले महीने पढ़ाया है, वो तो बच्चों के दिमाग में होगा। So I sometimes take mixed problems also, है ना, या फिर I sometimes do a discussion जिसके अंदर मैं बोलूँगा देखो हमने वहाँ पे किया था ऐसा, तो वो आपने अगर देखा हुआ नहीं है तो थोड़ा सा आपको अजीब लग सकता है कि ऐसा कैसे बोल दिया, ठीक है, तो ये नहीं करना। Alright, okay, thank you Aditya, no problem. हाँ जी, स्ट्रेट लाइन्स और पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स आपने दोनों कर लिया है, uh, तो आप ज़्यादा पीछे तो नहीं है? देखो ज़्यादा पीछे हो कि नहीं हो कहाँ से पता चलेगा, यहाँ से पता चलेगा, ठीक है। आपके कॉम्प्लेक्स नंबर्स के अंदर 14 थ्योरी सेशंस हैं और आपका उसके अंदर मेरे ख्याल से 4 जेपीपी सेशंस हैं, एक पीवाईक्यू सेशन है, ठीक है। तो वैसे तो काफ़ी लेक्चर्स हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट 19 लेक्चर्स 18 लेक्चर्स उसके अंदर हैं आपके पास, ठीक है। बट डोंट वरी, आप यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर क्योंकि अगर बाद में भी करोगे तो भी चलेगा, कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसा अड़ेगा नहीं। कॉम्प्लेक्स नंबर किसी दूसरे चैप्टर के लिए इतना भी ज़्यादा जो है प्री रिक्विजिट कभी भी नहीं होगा कि आपको जो है अगला टॉपिक पढ़ने में दिक्कत है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे स्ट्रेट लाइन कर चुके हैं, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन कर चुके हैं, देन आई वुड रिकमेंड कि आपने सर्कल करना चाहिए। सर्कल करने के बाद में आपने parabola करना चाहिए। इलिप्स हमारा यहाँ पे जो है अभी कुछ दिनों में खत्म होने वाला है, उसके बाद में इलिप्स करना चाहिए एंड फिर आपको हाइपरबोला करना चाहिए, ठीक है। तो let that be your flow. अभी कुछ आगे आने वाले 15-20 दिन अगर आप डेडिकेट करते हो और आपको अगर यहाँ पे coordinate geometry पूरी तरह से समझ में आ जाता है, देन आई गेस ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। उसके बाद में आप कॉम्प्लेक्स नंबर बेसिकली उठा सकते हो, आ, उसको जीरो से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स हटा दिया गया है एडवांस से। देखो पहली बात तो ये कि अगर हटा भी है, है ना, मैं एक बार और अच्छे तरीके से सिलेबस देख लूंगा, तो भी वो 2023 के लिए हटा है। 2022 वाले जो बच्चे हैं उनको तो पढ़ना है और हम पढ़ाएंगे, ठीक है। सो डोंट वरी। क्लास जल्दी एंड हो गई आज? हाँ यार, आज क्वेश्चन ही क्वेश्चन थे तो यहाँ पर पता नहीं चला, है ना, स्पीड स्पीड में जो है हमारी क्लास थोड़ी आज जल्दी एंड हो गई। अच्छी बात है ना, कभी कभी जो है जल्दी भी एंड होना चाहिए। वैसे जल्दी तो नहीं है, यहाँ पर जो है आपकी क्लास <laughs> ऑलरेडी यहाँ पे डेढ़ घंटे की ऑलमोस्ट हो चुकी है। I guess five ten minutes we discussed few things which were not academic. हाँ, तो यहाँ पर जो है आज हमने एक घंटा पंद्रह मिनट के आसपास तो है ना कंटेंट डिस्कस किया है फॉर श्योर। ऑलराइट, आप यहाँ पे बच्चों सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर पता ही है कि सारे Unacademy JEE के एजुकेटर्स वहाँ पर आपको मिलते हैं, अ, लेकिन यहाँ पे इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स हैं जिनसे आप यहाँ पे मुलाकात कर सकते हैं, उनके भी बैचेस में आप जाके पढ़ाई कर सकते हैं। अ, यहाँ पर क्या है अच्छी बात कि मल्टीपल एजुकेटर्स आपको गाइड करते हैं, अपने मटेरियल देते हैं सॉल्व करने के लिए, आप उनको, अ, फिर उन, उन एजुकेटर से डाउट पूछ पाते हो, ठीक है। And this happens in all the courses, in all the batches, so that is a good thing कि आपको यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सपोजर मिलता है। और क्योंकि आपके पास में चॉइस होती है कि आप यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स को पहले जाके एक बार देख लो कि यार किसकी बातें हमें ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आ रही है, and then you can choose कि हम इस इस बैच को फॉलो करेंगे, हम, अ, इस बैच को तो इस एजुकेटर को फॉलो करेंगे, लेकिन उस बैच को उस एजुकेटर को फॉलो करेंगे। You can do multiple things when you join Unacademy subscription platform, and you should give some time to this platform, ताकि वो आपके साथ में बेसिकली जो है, uh, एक तरीके से क्या है जुड़ जाए, है ना। क्योंकि यहाँ पर इनिशियली आपको थोड़ा सा डिस्टेंट फील हो सकता है, क्योंकि, अ, यूट्यूब इस्तेमाल करना बहुत आसान है।
है ना। यूट्यूब इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। Unacademy JEE की टीम है, ऑलरेडी डिसाइडेड है कि इलेवंथ क्लास के मैथ्स के टॉपिक्स मैं पढ़ा रहा हूँ, ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स के टॉपिक्स पुणे में पढ़ा रही है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही कन्वीनियंटली जो है अपने uh, सारे जो है सेशंस दिखाई दे रहे होते हैं। वहाँ पे आके एकदम से आपको एक्सेस नजर आता है Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर, क्योंकि ये भी बैच है, वो भी बैच है, ये भी बैच है, फिर आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप कौन सी बैच ज्वाइन कर रहे हो, ठीक है। सो यहाँ पे आ, लेकिन फ्रीडम होना अच्छी बात, आपने समझना है कि यार इनिशियली अगर आपको एक दो दिन दिक्कत हुई भी, ये डिसाइड करने में आपको टाइम अगर लग भी गया कि आपने जो है अपने शेड्यूल के हिसाब से कौन सी बैच ज्वाइन करना चाहिए, अभी जो बैच स्टार्ट हुई वो ज्वाइन करना चाहिए, या जो काफ़ी पहले स्टार्ट हो चुकी है इमर्ज इवॉल्व बैच उसको आपने रिकॉर्डेड फॉर्म में देखना चाहिए, सारी चीज़ें क्योंकि आप डिसाइड कर सकते हो और आपके पास में फ्लेक्सिबिलिटी है। So this should be considered as a boon, this should, this should be considered as a very big plus point of this particular platform कि आप ये सब कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। पीएनसी नहीं हुआ है तो पीएनसी पहले कर लेना, पीएनसी मजा आएगा आपको यहाँ पे सॉल्व करके, ठीक है। ऑलराइट, चलो, सो दैट इज इट. मेरे ख्याल से आप यहाँ पे बाकी सारी इन्फॉर्मेशन भी जानते होंगे। आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन बच्चों अगर लेना चाहते हैं तो ऐप तो आपके उसमें यहाँ पे होनी चाहिए, और वहाँ पे ऐप में जाके आपको यहाँ पे प्लस और आइकॉनिक दो अलग अलग नाम के सब्सक्रिप्शन मिलेंगे। ड्यूरेशन आप सिलेक्ट कर लेना और आपको यहाँ पे SAMEERLIVE के साथ में मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलता है। So let me also know कि आपने यहाँ पर जो है पहले मुझसे पढ़ा हुआ है बाय यूजिंग दिस, एंड वहाँ पर तो आपको गाइडेंस हम रेगुलर बेसिस पे वैसे भी देते रहते हैं। uh, आपको वैसे तो Unacademy JEE चैनल पे भी रेगुलरली गाइडेंस मिलता है, जैसे कि आज के सेशन में हमने यहाँ पर जो है uh, क्योंकि सेशन जल्दी एंड हो गया तो पाँच दस मिनट इसके अंदर भी इस्तेमाल कर लिए हैं। Uh, लेकिन आप अगर Unacademy App नहीं है आपके उसमें तो डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स भी अब ऐड होते जा रहे हैं। आपको यहाँ पे कई सारे बैचेस जो है उनकी इन्फॉर्मेशन एक बार लेनी चाहिए। आपके कई सारे टेस्ट सीरीज चल रहे हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर जो है Unacademy आपको दे रहा है, और बहुत ही क्वालिटी यहाँ पे टेस्ट सीरीज है, और साथ ही साथ बहुत सारे बच्चे क्योंकि इसको दे रहे हैं, इसलिए आपको एक नेशनल लेवल पे अपनी स्टैंडिंग पता चलती है। So don't miss out on this. अगर आप यहाँ पे Junoon-e-JEE के स्टूडेंट्स हैं, अगर आप यहाँ पे जो है ड्रॉपर्स हैं, तो, तो आपने डेफिनेटली देना चाहिए। आपका ये टेस्ट कल होने वाला है on twenty six of November from two thirty to five thirty. And अगर आप यहाँ पे लेकिन अपने आप को तब भी टेस्ट करना चाहते हैं, even if you don't know the twelfth class syllabus but still you want to test yourself, then again you should give it. और आपको यहाँ पे इलेवंथ के जो पोर्शन है उनको यहाँ पे अटेम्प्ट करने के ऊपर फोकस करना चाहिए। ट्वेल्थ वाले बच्चे तो यहाँ पे ऑब्वियसली इसको देते ही हैं, है ना। ट्वेल्थ वाले बच्चे तो जहाँ पे भी टेस्ट मिलता है वो देते रहते हैं, ठीक है। So that is a good thing. Alright, Unacademy champions league आपको बता दिया है मैंने, आपको यहाँ पे डीपीपी के बारे में बता दिया है। कॉम्बैट के बारे में एक बच्चा पूछ रहा था, ठीक है। So combat is going to happen on twenty eighth of November at eleven A M. So I guess on Sunday, है ना, ट्वेंटी एट्थ is Sunday, Sunday को होने वाला है। आप यहाँ पे इसके लिए जो है रेडी हो जाएं सारे बच्चे। Alright, it is, it is very interesting, combat देने में काफी मजा आता है, ठीक है। तो आप इसको भी एक बार एक्सप्लोर करना। And that is it for the day. Take care बच्चों, बाय बाय। मिलते हैं कल मॉर्निंग में ग्यारह बजे।